नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। UPPSC के लिए ये FULL LENGTH TEST SERIES हम आपके लिए लाए हैं। ये कंप्लीट, इसमें जैसा paper एग्जाम में आता है बिल्कुल वैसा ही यहाँ पे दिया जाएगा। डेढ़ सौ क्वेश्चन है, बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न के हिसाब से है। जो 2020 का जो है पैटर्न आपका, 2018 से जो पैटर्न चेंज हुआ था उसके हिसाब से कंप्लीट ये यहाँ पे है। इसमें सारे सेक्शन के क्वेश्चन है, polity, history, geography, economy, science, environment, current affair, सब कुछ, यूपी census, miscellaneous, सब कुछ। इसको आप पूरा अटेम्प्ट जरूर करिएगा, बहुत एफर्ट लगे हैं पहले क्वेश्चन बनाने में, ट्रांसलेट करने में, फिर उसको यहाँ पे डिकोड करने में, एक्सप्लेन करने में। पूरी स्टडी फॉर civil services की टीम का काम है ये। आप इसको भरपूर फायदा उठाइए। एक बस आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सारे वीडियो बिल्कुल फ्री थे, फ्री है, फ्री रहेंगे। सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है, कोई फीस नहीं है। हमारे कई सारे पेड ग्रुप चलते रहते हैं। आप अगर चाहें तो हमारे ए, दो नंबर है, eight five six four double eight zero five three zero, nine six nine six zero six six zero eight nine, उस पर कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। फ्री टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए अब ये देखिए आप पूरी ये जो 150 वाली क्वेश्चन की series है इसको सॉल्व करिए आप, और स्कोर बताना जरूरी है, बहुत ज्यादा जरूरी है।
Hey friends, welcome to Study for Civil Services. इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको पेड ग्रुप से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगी। आप चाहें तो UPSC या किसी भी स्टेट psc के लिए इसको ज्वाइन कर सकते हैं। कंप्लीट स्टडी मटेरियल या test series के लिए जो चाहें आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। एंड इसके रिगार्डिंग कोई भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो इन गिवन नंबर्स पर कॉल कर लीजिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे फ्री टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो उसे तुरंत से तुरंत ज्वाइन कर लीजिए, राइट। तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है ग्लोबल मिजरी इंडेक्स से रिलेटेड। इसमें कहा गया है सूचकांक में जितना ऊँचा स्थान होगा उसका मतलब होगा कि दुख उतना कम है, और ये मुद्रास्फीति, बेरोजगारी और उधार दरों पर आधारित है। तो ये सेकंड स्टेटमेंट हमारी बिल्कुल सही है, लेकिन फर्स्ट स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, क्योंकि सूचकांक में जितना ऊँचा स्थान होगा इसका मतलब दुख उतना ज़्यादा है। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। और ये जो सूचकांक है नाइनटीन सिक्सटीज़ में शुरू किया गया था आर्थर ओकुन के द्वारा, राइट। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। आगे देखते हैं, ये इसमें बात की गई है टिड्डियों की, यानी कि लोकस्ट की। ये क्या होते हैं, इनसे रिलेटेड हमको गलत स्टेटमेंट बताना है। पहला कहा गया है ये छोटे सींग वाले टिड्डे हैं, यानी कि ग्रास हॉपर्स, ठीक है, शॉर्ट हॉर्न ग्रास हॉपर्स हैं, और इनकी गतिविधि जो होती है मई से नवंबर के बीच में सबसे ज़्यादा होती है। नाइट्रोजन से भरपूर उर्वरक का उपयोग करके इसके हमले को नियंत्रित किया जा सकता है। तो ये तीनों ही स्टेटमेंट्स हमारे बिल्कुल सही हैं। ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कि इनमें से कोई भी गलत नहीं है, राइट। और आपको पता होगा कि ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहे हैं और इनकी जो स्पीड होती है वो 150 किलोमीटर्स पर डे है, जो हमारे एग्रीकल्चर प्रोड्यूस के लिए काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल है। और इंडिया में इनकी चार स्पीशीज़ पाई जाती हैं बेसिकली। वो कौन-कौन से हैं? पहला हो गया डेजर्ट लोकस्ट, दूसरा हो गया migratory locust and then Bombay locust और फिर ट्री लोकस्ट। जो डेजर्ट लोकस्ट है ये सबसे ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव है, ठीक है।
देन अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन में बात की गई है मेघालय सबटरेनियन मछली की। इसमें कहा गया है ये सबसे बड़ी गुफा मछली है और जयंतिया पहाड़ियों में पाई जाती है और ये सभी ज्ञात सबटरेनियन मछलियों की औसत लंबाई का लगभग पाँच गुना है। तो इसमें हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है वो ये तीनों ही स्टेटमेंट्स करेक्ट होंगी, इसलिए डी करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, राइट। फिर इस क्वेश्चन में बात की गई है ऑलिव रिडले टर्टल्स की। ये कहा गया है कि इनको वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 की स्केड्यूल थ्री में रखा गया है, यानी कि अनुसूची तीन में रखा गया है और ये एक प्रवासी प्रजाति है जो कि नेस्टिंग के लिए भारत आती है और इनकी अत्यधिक संख्या में अंडे होने देने की जो प्रक्रिया होता है उसको अरिबादा कहा जाता है। तो इसमें तो कौन सी स्टेटमेंट सही है? सेकेंड और थर्ड स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही है। फर्स्ट इनकरेक्ट है क्योंकि अनुसूची एक में रखा जाता है। अनुसूची एक में उनको रखा जाता है जिनको हाईएस्ट प्रोटेक्शन की ज़रूरत होती है, जिन स्पीशीज़ को। तो बाकी जो दोनों स्टेटमेंट सही है उनको देख लेते हैं। इसका मतलब क्या हो गया, ऑलिव रिडले टर्टल्स एक प्रवासी प्रजाति है और दूसरी स्टेटमेंट में कहा गया है जब ये एक साथ काफ़ी ज़्यादा संख्या में अंडे देते हैं तो उसको क्या कहते हैं, अरीबादा, राइट। तो ये दोनों ही बातें याद रखिएगा। इसमें हमारा करेक्ट जो स्टेटमेंट हो गया है वो हो गया है ऑप्शन नंबर सी, यानी टू एंड थ्री। फिर आगे देख लेते हैं, सस्टेनेबल पब्लिक प्रोक्योरमेंट पर एक टास्क फोर्स का गठन किया गया है, ठीक है। तो इससे रिलेटेड पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है प्रतिकूल पर्यावरण और सामाजिक प्रभावों को कम करेगा और वायु और जल प्रदूषण को कम करेगा ये, और इसके द्वारा समुदायों में स्वास्थ्य और सुरक्षा को बढ़ावा दिया जाएगा। तो एक बार फिर से ये तीनों ही स्टेटमेंट्स हमारी करेक्ट हो गई हैं, इसलिए कौन सा स्टेटमेंट सही होगा, इसमें करेक्ट आंसर कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर सी। देन बात की गई है कि कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण जो बेसल थ्री है मानदंड, उनके कार्यान्वयन को एक वर्ष के लिए टाल दिया गया है और एक वर्ष के लिए टालकर अब कितना कर दिया गया है, जनवरी 2025। और प्रत्यक्ष कर विवाद से विश्वास अधिनियम 2020 के जो करदाताओं को ब्याज और जुर्माने की पूरी छूट के साथ देय करों को भुगतान करके प्रत्यक्ष कर विवादों को निपटाने हेतु अवसर प्रदान करेगा। थोड़ा सा लंबा स्टेटमेंट है लेकिन ईजी बात लिखी हुई है। इसके इसके द्वारा क्या किया जाएगा कि जो भी करदाता है उनको ब्याज और जुर्माने की पूरी छूट के साथ जो देय कर होंगे उनको भुगतान करने पर प्रत्यक्ष कर विवादों को निपटाने हेतु जो उनके डायरेक्ट टैक्सेस से रिलेटेड जो भी इश्यूज हैं उनको निपटाने के लिए अवसर प्रदान किया जाएगा। तो ये बात हमारी बिल्कुल सही है। ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। क्यों इनकरेक्ट है? क्योंकि एक वर्ष के लिए टाला ज़रूर जाएगा लेकिन टाल कर ये हो जाएगा जनवरी 2023, 2023, ना कि जनवरी 2025, ठीक है। तो यहाँ हमारा ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें कहा गया है सीमित देयता भागीदारी निपटान योजना 2020 यानी limited liability partnership settlement scheme किसके द्वारा लॉन्च की गई है? कॉर्पोरेट मामलों के मंत्रालय के द्वारा।
फिर आता है पर्यावरण प्रभाव आकलन अधिसूचना 2020 के जो मसौदा तैयार किया गया है ड्राफ्ट, उससे रिलेटेड पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है ये मौजूदा पर्यावरण प्रभाव आकलन अधिसूचना जो 2006 है उसको रिप्लेस करेगा और इसमें सभी परियोजनाओं और गतिविधियों को मोटे तौर पर तीन श्रेणियों में विभाजित किया गया है। इसके तहत सार्वजनिक परामर्श को दो श्रेणी की परियोजनाओं के लिए अनिवार्य बना, बनाया गया है। तो इसमें हमारे फिर से तीनों ही स्टेटमेंट सही हो जाएंगे, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है। देन चंडीगढ़ की सुखना झील, ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में थी, इससे रिलेटेड स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। कहा गया है पंजाब और हरियाणा जो हाई कोर्ट है इसने इसको जीवित संस्था घोषित कर दिया है और ये एक मानव निर्मित झील है। ये दोनों ही बातें बिल्कुल सही हैं, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चंडीगढ़ में कौन सी झील है? सुखना झील। ये एक मानव निर्मित झील है और इसको जीवित संस्था घोषित किया गया है Punjab and Haryana high court के द्वारा। देन नेक्स्ट बढ़ते हैं, लड़कियों के लिए एक नया युग, 25 साल की प्रगति का जायजा लेना, एक रिपोर्ट है, a new era for girls taking stock on 25 years of progress. ये रिपोर्ट जो है वो किसके द्वारा रिलीज की गई है? ये रिलीज की गई है हमारी यूनिसेफ, प्लान इंटरनेशनल और संयुक्त राष्ट्र विमेन, तीनों के द्वारा ही लॉन्च की गई है मिलकर। तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, राइट। देन अगले में बात की गई है, एक कार्यक्रम शुरू किया गया है टेक फॉर ट्राइबल्स। ये किसके द्वारा शुरू किया गया है? इससे रिलेटेड स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। ये ट्राइफेड की एक पहल है और ये जनजातीय मामलों के मंत्रालय द्वारा समर्थित है। देखिए पहली बात तो बिल्कुल सही है फर्स्ट स्टेटमेंट, लेकिन ये जनजातीय मामलों के मंत्रालय द्वारा समर्थित नहीं है, ये ministry of micro small and medium enterprises के द्वारा समर्थित है। तो ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है क्योंकि मंत्रालय कई बार पूछ लिए जाते हैं और इसमें हमें लग रहा है कि आदिवासियों के लिए टेक है तो यही मंत्रालय होगा, लेकिन ये नहीं है, राइट। तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number A. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात की गई है राजकुमारी अमृता कौर की, जिनको टाइम मैगजीन ने पिछली सदी की जो 100 सबसे शक्तिशाली महिलाएं हैं उनकी सूची में शामिल किया है। ठीक है, तो ये कौन थी? ये हमारी इंडिपेंडेंट इंडिया की फर्स्ट हेल्थ मिनिस्टर थी। अगर आपने पढ़ा हो तो आपको याद आ जाएगा। तो इनसे रिलेटेड पॉइंट्स देख लेते हैं। इसमें कहा गया है कि ये महात्मा गांधी के काम और शिक्षाओं के प्रति आकर्षित थी और इन्होंने मार्गरेट कजन्स के साथ मिलकर मिलकर अखिल भारतीय महिला सम्मेलन की स्थापना में मदद की थी। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट्स इनके बारे में बिल्कुल सही हैं। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हमारा option number C, right. Then इसमें बात की गई है अर्पित की। अर्पित एक इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया है, ये मा-, मानव संसाधन विकास मंत्रालय की एक पहल है कहा गया है। और दूसरे स्टेटमेंट में कहा गया है कि इसका जो फुल फॉर्म है वो है annual renovation programme in technology. ठीक है, देखिए ये अर्पित का आपको सिमिलर लग रहा होगा लेकिन ये नहीं है इसका फुल फॉर्म। इसका फुल फॉर्म है annual refresher programme in technology. ठीक है, और तो ये हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट सही है, दूसरा गलत है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा।
राइट देन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री गरीब गरीब कल्याण योजना के संदर्भ में पॉइंट्स दिए गए हैं। पहले में कहा गया है जो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत प्रति माह प्रति व्यक्ति पाँच किलो गेहूं या चावल मुफ्त दिया जाएगा और लगभग 22 लाख जो स्वास्थ्य कर्मचारी हैं उनको बीमा कवर प्रदान किया जाएगा और जनधन खाता धारकों को अप्रैल से जून के लिए प्रति माह पाँच सौ रुपये दिए जाएंगे। देखिए अभी ये हम अप्रैल से जून तक का ही देख रहे हैं क्योंकि ये स्टार्टिंग में जो आई थी योजना उससे रिलेटेड है, उसके बाद जो इसमें चेंजेस हुए हैं उसको इसमें इंक्लूड नहीं किया गया है, तो ये उसी के संदर्भ में पॉइंट्स हैं। पहला और दूसरा पॉइंट बिल्कुल सही है, तीसरा गलत है क्योंकि जो जनधन खाता धारकों को नहीं दिया जा रहा है, ये जो केवल विमेन महिला खाता धारक है जनधन की, उन्हीं को केवल पाँच सौ रुपया दिया जा रहा है, राइट। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था। इसमें हमारा ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा? One and two, option number C. Then Bhilwara model, ये देखिए ये भी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा है। अगर आपने देखा होगा कोविड नाइन्टीन को इसने भीलवाड़ा में काफ़ी ज़्यादा संभाला गया है, वहाँ पर जो स्थिति थी वो काफ़ी ज़्यादा सुधरी है, इसके लिए भीलवाड़ा model का प्रयोग किया जा रहा था न्यूज़ चैनल्स के द्वारा। तो इसमें किया क्या गया था बेसिकली स्थिति को सुधारने के लिए कोविड नाइन्टीन की? पहला स्टेटमेंट दिया गया है कर्फ्यू कर्फ्यू लगा दिया गया था, फिर व्यापक जांच और घर घर सर्वेक्षण हुआ था, विस्तृत अनुबंधन अनुरेखण यानी कि डिटेल कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग की गई थी, और उसके बाद तीन साल की जेल। देखिए फर्स्ट सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट सही है, जेल का कोई भी बात नहीं की गई थी, इसलिए ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, फिर आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, वधावन बंदरगाह, यानी कि न्यूज़ में भी आया है ये, तो इससे रिलेटेड स्टेटमेंट्स देख लेते हैं। वधावन बंदरगाह के लिए कहा गया है ये लैंडलॉर्ड model पर विकसित किया जाएगा और ये पर्यावरण के अनुकूल बंदरगाह होगा क्योंकि इसे चारों ओर जो फैले मैंग्रोव है उनको नुकसान पहुंचाए बिना विकसित किया जाएगा और ये भारत का सबसे बड़ा कंटेनर बंदरगाह हो जाएगा। तो इससे रिलेटेड ये सारी स्टेटमेंट्स बिल्कुल ही सही हैं, ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए इन केस आपको ऑप्शंस नहीं भी दिख रहे हैं और आपको स्टेटमेंट्स दिख रही हैं तो आप अपने आप को जज कर सकते हैं कि आपको कौन सी स्टेटमेंट पता है कि नहीं। ठीक है, फिर आंसर मैच कर सकते हैं क्योंकि ये पॉसिबल नहीं होता है कि मैं सारी चीज़ें एक साथ स्क्रीन पर दिखा दूँ क्योंकि क्वेश्चन काफ़ी बड़ा है। I hope you understand that. तो यहाँ पर हमारा जो पॉइंट हो जाएगा कौन सा हो जाएगा, ये तीनों स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही हैं, ऑप्शन करेक्ट मैंने बता दिया है, डी इसका करेक्ट हो जाएगा। और ये कहाँ पर लोकेटेड है, ये लोकेटेड है महाराष्ट्र में, राइट। देन नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, इसमें बात की गई है राष्ट्रीय तकनीकी कपड़ा मिशन की, यानी कि नेशनल टेक्निकल टेक्सटाइल मिशन। इसमें कौन सा कथन गलत है, तो पहले कथन देख लेते हैं। कहा गया है इसका उद्देश्य 2024 तक तकनीकी कपड़े से कि जो घरेलू बाजार का आकार है लगभग 50 बिलियन डॉलर तक बढ़ाना है। इसके इस मिशन के चार घटक होंगे और इसका उद्देश्य देश को तकनीकी वस्त्रों में वैश्विक अगुआ बनाना है। तो कौन सा स्टेटमेंट हमारा यहाँ पर सही होगा? ये सारे ही स्टेटमेंट्स हमारे सही हैं, कोई भी गलत नहीं है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, देखिए पॉइंट आता है कि जो टेक्निकल टेक्सटाइल्स होते हैं वो होते क्या हैं? ये नॉर्मल कपड़ों से थोड़े डिफरेंट होते हैं। इनका निर्माण तकनीकी और उससे संबंधित जो भी आवश्यकताएँ होती हैं उनके लिए किया जाता है। जैसे कि जो वैज्ञानिक होते हैं, जो चिकित्सक होते हैं, सैन्य क्षेत्र में जो कपड़ों का प्रयोग होता है वो होते हैं तकनीकी टेक्सटाइल्स, राइट। तो ये हो गया हमारा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसमें बात की गई है ईज ऑफ लिविंग सूचकांक की। ये कहा गया है ये आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है और उसका उद्देश्य है कि भारतीय शहरों का समग्र दृष्टिकोण प्रदान करना। ठीक है, तो इसमें हमारा कौन सा स्टेटमेंट सही होगा? ये दोनों ही बातें बिल्कुल सही हैं, ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा option number C. Then next question की तरफ बढ़ते हैं। इसमें कहा गया है conservation of migratory species of wild animals की जो मीट समिट हुई है कॉप थर्टीन, उससे रिलेटेड पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है अपेंडिक्स एक में सात प्रजातियां शामिल की गई हैं जिन्हें सबसे सख्त सुरक्षा प्रदान की जानी है। ठीक है, देन नेक्स्ट में बात की गई है कि प्रवासी प्रजाति की स्थिति पर यह पहली रिपोर्ट बताती है कि सीएमएस द्वारा कवर की जाने वाली अधिकांश जितनी भी प्रवासी प्रजातियां हैं वो घट रही हैं। ठीक है, तो कुल मिलाकर इसमें कहा गया है जो प्रवासी प्रजातियां हैं वो घट रही हैं। तीसरे स्टेट में कहा गया है कि भारत सात प्रवासी प्रजातियों के लिए शीर्ष देशों में आता है, सबसे ज़्यादा टॉप कंट्रीज में आता है। तो ये तीनों ही स्टेटमेंट्स हमारी करेक्ट हैं। ये जो समिट हुई थी ये अभी रिसेंटली हुई है फरवरी में गुजरात में, और इसका जो थीम है वो है migratory species connect the planet and we welcome them home. तो ये इसकी थीम थी। ये स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही हैं, इनको आप देख लीजिएगा। करेक्ट ऑप्शन जो है वो हो जाएगा हमारा option number D, right. Then आगे बढ़ते हैं। कहा गया है energy water agriculture nexus, grow solar save water double the farm income. ये कार्यशाला नई दिल्ली में आयोजित की गई थी और किसके द्वारा आयोजित की गई थी ये पूछा गया है। तो ये नीति आयोग और वर्ल्ड बैंक के द्वारा आयोजित की गई थी। हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, देन आगे बढ़ते हैं। भारत में भूजल संप्रदूषण के संबंध में जो रिपोर्ट है उसके रिलेटेड पॉइंट्स दिए गए हैं। इसमें कहा गया है कि गंगा, ब्रह्मपुत्र, मेघना जो नदी घाटी है उनके पास जो राज्य हैं वो सबसे कम प्रभावित हैं और भूजल में आर्सेनिक संप्रदूषण जो है संदूषण ये खाद्य श्रृंखला में प्रवेश कर चुका है। तो कौन सा स्टेटमेंट सही होगा? दूसरी बात बिल्कुल सही है, आर्सेनिक कंटामिनेशन हो गया है ग्राउंड वाटर में, लेकिन पहला स्टेटमेंट गलत है क्योंकि ये सबसे ज़्यादा प्रभावित राज्य है। ठीक है, तो करेक्ट स्टेटमेंट हमारा करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। देन आगे बढ़ते हैं। कहा गया है कि फेसबुक ने वी थिंक डिजिटल कार्यक्रम शुरू किया है और ये कार्यक्रम उत्तर प्रदेश से शुरू हुआ है। दोनों ही पॉइंट्स बिल्कुल करेक्ट हैं, ऑप्शन सी सही हो जाएगा यहाँ पर।
देखिए, इस क्वेश्चन में बात की गई है कि यूनियन मिनिस्ट्री ने ऐसी जगहों में जहाँ पर जो आपूर्ति किया गया पानी है वो मानदंडों के अनुकूल आता है, तो वहाँ पर क्या किया गया है कि मेम्ब्रेन बेस्ड जो वाटर प्योरिफिकेशन है यानी मेम्ब्रेन आधारित जल शोधन, उस पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। तो इसके पीछे क्या रीजंस हैं उसमें दिया गया है कि पहला रीज़न है कि बहुमूल्य खनिजों का नुकसान होता है। दूसरे में कहा गया है इसमें बीस, केवल 20% पानी को पुनः प्राप्त कर पाते हैं और बाकी पानी वेस्ट हो जाता है। देन कहा गया है ये आर्सेनिक जो कंटामिनेशन है उसके उपचार के बारे में कई निर्माता जो कंपनीज हैं वो गलत दावे करती हैं। तो ये तीनों ही बातें बिल्कुल सही हैं, इसलिए हमारा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा option number D, right. Then आगे देख लेते हैं पुम्पुहर। पुम्पुहर अभी रिसेंटली न्यूज़ में था, ये क्या है? आप ऑप्शंस देख लीजिए, मैं आपको करेक्ट आंसर इसका बता देती हूँ, आप जल्दी से ऑप्शंस पढ़ लीजिए सारे। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। तमिलनाडु का एक बंदरगाह शहर है जो हजार साल पहले समुद्र के नीचे डूब गया था, ठीक है। और रिसेंटली ये न्यूज़ में है कि क्योंकि इसको रिकंस्ट्रक्ट किया जा रहा है under Indian digital heritage project, ठीक है। इंडियन डिजिटल हेरिटेज प्रोजेक्ट के अंतर्गत इसको रिकंस्ट्रक्ट किया जा रहा है। देन आगे बढ़ते हैं, बाजार बुद्धिमत्ता और पूर्व चेतावनी प्रणाली पोर्टल के संदर्भ में, यानी कि market intelligence and early warning system portal. देखिए काफ़ी डिफिकल्ट डिफिकल्ट बड़े बड़े नाम है, इसलिए मैं इंग्लिश में भी पढ़ दे रही हूँ ताकि कोई भी कंफ्यूज ना रहे। तो ये इससे रिलेटेड स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। कहा गया है इसे खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय द्वारा आरंभ किया गया, यानी ministry of food processing industries, और ये टमाटर, प्याज और दालों की कीमतों की वास्तविक समय में निगरानी प्रदान करेगा। तो हमारा केवल पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा इनकरेक्ट है क्योंकि ये दाल नहीं है, यहाँ पर आएगा पोटैटोज दैट इज आलू, ठीक है। यानी जो चीज़ें जल्दी खराब हो जाती हैं, आप इससे सोचिए कि खाद्य प्रसंस्करण उन्हीं चीज़ों का होता है जो चीज़ें जल्दी खराब होने के चांसेस होते हैं, जैसे टमाटर हो गया, प्याज हो गया और आलू, इनकी वास्तविक समय में निगरानी प्रदान करेगा। इसलिए ऑप्शन हमारा कौन सा करेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक। देन नेक्स्ट देखते हैं अगले क्वेश्चन को। इसमें बात की गई है प्रनाश प्रक्षेपास्त्र की। पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि इसकी मारक क्षमता 200 किलोमीटर है और ये एक सतह से सतह बैलिस्टिक प्रक्षेपास्त्र है। ये प्रहार प्रक्षेपास्त्र का उन्नत संस्करण है और ये अपनी श्रेणी में दुनिया के सबसे सस्ते प्रक्षेपास्त्रों में से एक है। फिर कहा जा रहा है कि ये गैर परमाणु प्रक्षेपास्त्र होगा। तो ये सारे ही बातें बिल्कुल सही हैं, सारे स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। तो अगर सारी बातें सही हैं तो भी आप एक बार इनको देख लीजिएगा कि इनकी इसकी मारक क्षमता कितनी बताई गई है, दो सौ दो, दो सौ किलोमीटर्स, सतह से सतह मार करने वाली बैलिस्टिक प्रक्षेपास्त्र है, प्रहार प्रक्षेपास्त्र का उन्नत संस्करण है और अपनी तरह का यह सबसे सस्ता है दुनिया में, और ये एक गैर परमाणु प्रक्षेपास्त्र है, राइट। तो ये आपने देख लिया होगा। आगे देख लेते हैं जो थ्रोटेड बुलबुल होती है, फ्लेम थ्रोटेड बुलबुल, यहाँ पर फ्लेम नहीं लिखा है, फ्लेम थ्रोटेड बुलबुल, उससे रिलेटेड पॉइंट्स दिए गए हैं। ये छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों के लिए शुभांकर के रूप में चुना गया था, तो इससे आपको एक पॉइंट निकल आता है। यहाँ पर कहा गया है कि इसे रूबी गुला भी कहा जाता है और ये गोवा का राज्य पक्षी है। इसे आईयूसीएन के अंतर्गत संकट मुक्त स्थिति में रखा गया है। तो कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही होगा? इसमें हमारे ये सारे स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा।
देखिए, इस क्वेश्चन में बात की जा रही है चक्रवात डेनिस की। ये कहा गया है कि उत्तरी अटलांटिक महासागर में रिकॉर्ड किया गया दूसरा सबसे शक्तिशाली गैर उष्णकटिबंधीय तूफान है, यानी कि नॉन ट्रॉपिकल स्टॉर्म है। और फिर कहा जा रहा है कि ये दो तीव्र बम चक्रवातों के दुर्लभ विलय के परिणाम स्वरूप उत्पन्न हुआ है। ये दोनों ही स्टेटमेंट्स हमारे करेक्ट हैं, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ये याद रखिएगा कि नॉर्थ अटलांटिक ओशन में आया था। और इसके साथ ही ये इंपॉर्टेंट है कि जो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस होते हैं उसमें हम थोड़ा ज़्यादा पॉइंट्स हमें प्रोवाइड हो जाते हैं, तो उनको हम थोड़ा ध्यान से देख लें। देन आगे देखते हैं, इसमें कहा गया है जो रिसेंटली बजट अनाउंस हुआ था उसमें सरकार ने एंटी डंपिंग ड्यूटी को समाप्त कर दिया है प्यूरिफाइड टेरेप्थेलिक एसिड के ऊपर। इसके आयात पर जो लगाई जाती थी उसको समाप्त कर दिया है। ये क्या है बेसिकली? यह एक कच्चा माल है जिसका उपयोग विभिन्न मानव निर्मित कपड़े बनाने के लिए किया जाता था। और उसके बाद कहा जा रहा है कि इसका सत्तर से अस्सी प्रतिशत प्रयोग पॉलिएस्टर उत्पाद में किया जाता है। तो यहाँ पर ये दोनों ही बातें बिल्कुल सही है, ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, देन आगे बढ़ते हैं। इसमें कहा गया है 2016 के बाद से भारत ने अपना लिथियम जो लिथियम आयन की बैटरीज का आयात था उसको दोगुना कर दिया है और दुनिया में लिथियम आयन बैटरी के सबसे बड़े आयातकों में से भारत अब एक हो गया है। तो ये बात बिल्कुल सही है, लेकिन इसने दो गुना ना करके चार गुना कर दिया है, यानी कि डबल ना करके क्वाड्रुपल कर दिया है। तो दोनों स्टेटमेंट हमारे सही नहीं है, केवल दूसरा स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। आगे देखते हैं, यूनियन टेरिटरी दिल्ली से संबंधित पॉइंट्स दिए गए हैं। इसमें कहा गया है जो दिल्ली की विधानसभा है वो कुछ अपवादों के साथ राज्य सूची में सभी मामलों पर कानून बना सकती है और समवर्ती सूची के सभी मामलों पर कानून बना सकती है। तो ये दोनों ही बातें बिल्कुल सही हैं, ऑप्शन सी करेक्ट है। फिर आगे बढ़ते हैं, इसमें पांचवी अनुसूची के से संबंधित पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है राष्ट्रपति को एक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का अधिकार है और इनको ये निर्देश देने का भी अधिकार है कि संसद या राज्य विधान विधायिका जो है वो कोई विशेष अधिनियम अनुसूचित क्षेत्र पर लागू ना हो उसका। देन फिर बात कही गई है कि अनुसूचित क्षेत्रों वाले जो प्रत्येक राज्य हैं उनको जनजातीय सलाहकार परिषद को स्थापित करना है जिसमें 20 सदस्य होंगे। तो पहला और तीसरा स्टेटमेंट सही है, दूसरा स्टेटमेंट गलत है क्योंकि राष्ट्रपति को अधिकार ना होकर किसके पास है, गवर्नर के पास। यहाँ पर जो हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा one and three option A. आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन में बात की गई है कि चुनाव आयोग के जो स्वतंत्र कामकाज हैं इनको कौन सा इसमें से प्रावधान निर्धारित करता है। पहले में कहा गया है कि इनका कार्यकाल जो है उसको कार्यकाल की सुरक्षा प्रदान की गई है और इनके सदस्यों की योग्यता को संविधान में दिया गया है और जो सेवानिवृत्त चुनाव आयुक्त होते हैं उनको सरकार द्वारा किसी भी और नियुक्ति से रोक दिया जाता है। देन इनकी जो सेवा शर्तें हैं उनकी नियुक्ति के पश्चात उसमें कोई भी नुकसान से हेतु बदला नहीं जा सकता, उसमें कोई भी नुकसान हेतु बदला नहीं किया जा सकता, परिवर्तन नहीं किया जा सकता। तो पहला और चौथा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, दूसरा और तीसरे स्टेटमेंट का कोई भी प्रावधान चुनाव आयोग के संबंध में नहीं दिया गया है, इसलिए ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
आगे देखते हैं, UPSC के संबंध में पॉइंट्स दिए गए हैं। लिखा गया है राष्ट्रपति UPSC के सदस्यों में से एक को कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में नियुक्त कर सकते हैं। तो ऐसा कब कर सकते हैं? जब अध्यक्ष का पद खाली हो, अनुपस्थिति या किसी अन्य कारण से अध्यक्ष अपने कार्य को करने में असमर्थ हो या अध्यक्ष अक्षम हो। तो ऐसा कोई भी प्रोविजन नहीं है, फर्स्ट और सेकंड वाले प्रोविजंस हैं। तो कौन सा स्टेटमेंट हमारा करेक्ट होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। UPSC की भूमिका के संदर्भ में पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है इसका संबंध अखिल भारतीय सेवाओं में भर्ती से है। फिर कहा गया है केंद्रीय सेवाओं की जो ग्रुप ए और ग्रुप बी की भर्ती होती है उससे संबंधित है और सरकार को पदोन्नति और अनुशासनात्मक मामलों पर सलाह देता है। फिर कहा गया है इसका संबंध कैडर प्रबंधन से है। तो फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड स्टेटमेंट्स हमारी करेक्ट हैं, लेकिन कैडर प्रबंधन से इसका संबंध नहीं है। तो ऑप्शन हमारा कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, राइट। आगे देख लेते हैं, बात की गई है जीएसटी परिषद की। इसको कौन से आर्टिकल के तहत गठित किया गया है? ये किया गया है आर्टिकल 279 ए, ऑप्शन बी हो जाएगा। देन फिर इस क्वेश्चन में बात की गई है कि जो S C S T commission है इसको अलग-अलग कर दिया गया था किस संविधान संशोधन से। देखिए इसको eighty ninth constitutional amendment act 2003 से अलग-अलग कर दिया गया था। ये हो गया था नेशनल कमीशन फॉर एस सीज और नेशनल कमीशन फॉर एस टीज। इससे पहले ये दोनों एक ही कमीशन में आते थे। अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए विशेष अधिकारी के संबंध में पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है ओरिजिनली कॉन्स्टिट्यूशन में इससे रिलेटेड कोई भी प्रावधान नहीं किया गया था और राज्यों के पुनर्गठन आयोग ने इस संबंध में एक सिफारिश की थी। देन दसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम के साथ इसको जोड़ा गया था। तो पहला और दूसरा स्टेटमेंट सही है, लेकिन इसको दसवें से नहीं जोड़ा गया था, सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से जोड़ा गया था जो कि 1956 में हुआ था। तो स्टेटमेंट कौन सा हमारा यहाँ पर, ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पर हमारा ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, महान्यायवादी यानी कि अटॉर्नी जनरल के बारे में कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं। कहा गया है कि उसे भारत सरकार की अनुमति के बिना आपराधिक मुकदमों में अभियुक्तों को बचाव नहीं करना चाहिए और भारत सरकार के खिलाफ ये सलाह नहीं दे सकते। तो ये दोनों ही पॉइंट्स बिल्कुल सही हैं, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। आगे देख लेते हैं, नीति आयोग के कुछ गाइडिंग प्रिंसिपल्स हैं, तो वो कौन-कौन से हैं? अंत्योदय, समावेश, ग्राम, जनसांख्यिकी लाभांश, लोगों की भागीदारी, शासन और सततता। तो ये सारे ही गाइडिंग प्रिंसिपल्स हैं नीति आयोग के, आप इनको एक बार देख लीजिए। ऑप्शन हमारा जो होगा वो हो जाएगा उपरोक्त सभी, ठीक है। देन राष्ट्रीय श्रम अर्थशास्त्र अनुसंधान और विकास संस्थान के संबंध में पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है ये नीति आयोग से जुड़ी एक केंद्रीय स्वायत्त संस्था है। इसको पहले institute of applied man power research के रूप में जाना जाता था और 2010 में इसका नाम बदल दिया गया। तो इसका नाम 2010 में नहीं बदला गया है, 2014 में बदला गया है। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए यानी 1 एंड 2, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कौन सा इसमें से मानव अधिकारों के संरक्षण संशोधन अधिनियम 2019 का प्रावधान है? तो इसमें कहा गया है कि सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश हैं इनको राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया जा सकता है। अभी तक केवल जो चीफ जस्टिस थे उनको किया जा सकता था, लेकिन अब जो हमारे न्यायाधीश हैं उनको भी किया जा सकता है। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। और आयोग के जो सदस्यों की संख्या है वो दो से बढ़कर कितनी हो गई है? चार। तो ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि दो से बढ़कर तीन हो गई है। ऑप्शन ए यहाँ पर सही होगा। ठीक है, एक क्वेश्चन हम ऐसा ही पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, तो किसी ने कमेंट सेक्शन में लिखा था, तो मैं यहाँ पर क्लियरिफाई करना चाहूँगी कि वहाँ पर ये ऑप्शन में ऐसा कुछ नहीं दिया हुआ था, उसके ऑप्शंस थोड़े डिफरेंट थे, इसलिए मैंने इसको डिस्कस नहीं किया था। तो हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सीवीसी जो सदस्य हैं उनको एक समिति के द्वारा नियुक्त किया जाता है। उस समिति में कौन-कौन शामिल होता है? तो उसमें शामिल होते हैं हमारे प्रधानमंत्री, केंद्रीय गृह मंत्री और लोकसभा में विपक्ष के नेता। लोकसभा अध्यक्ष उसमें शामिल नहीं होते हैं। तो ऑप्शन हो जाएगा option number A one two and three. Next question है, भारतीय समाजवाद के संबंध में कहा गया है कि ये राजकीय समाजवाद नहीं है और उन्नीस सौ इक्यानवे की जो नई आर्थिक नीति थी इसने भारतीय राज्य की जो समाजवादी साख है उसको कमज़ोर किया है। तो पहला पॉइंट बिल्कुल सही है, यहाँ पर स्टेट सोशलिज्म नहीं है, हम एक डेमोक्रेटिक कंट्री हैं। और जो 91 की जो पॉलिसी लाई गई थी इकोनॉमिक पॉलिसी, इसके बाद जो अमीरी और गरीबी है उनमें काफ़ी ज़्यादा गैप हो गया है। अमीर लोग जो हैं वो और अमीर होते जा रहे हैं और गरीब काफ़ी ज़्यादा गरीब। तो जो समाजवाद की साख है वो ऑब्वियसली कमज़ोर हुई है, इसलिए ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, फिर आगे देखते हैं आर्टिकल 12 से संबंधित पॉइंट्स दिए गए हैं। राज्य शब्द में क्या-क्या शामिल होता है? पहले में कहा गया है कि भारत की सरकार और संसद, फिर राज्यों की सरकार और विधायिका, नगरपालिका, पंचायत, जिला बोर्ड, एलआईसी, ओएनजीसी और सेल। तो पहले हम देख लेते हैं कि कौन-कौन शामिल होता है इसमें स्टेट वर्ड के अंदर आर्टिकल 12 में। तो इसमें गवर्नमेंट और पार्लियामेंट ऑफ इंडिया शामिल होती है, और जो भी लेजिस्लेचर है हर राज्य का वो, लोकल अथॉरिटीज़ जो होती हैं इंडिया के अंदर, जो भी गवर्नमेंट के कंट्रोल में है, और ऐसी अथॉरिटीज़ जिसके पास कानून बनाने का या ऑर्डर पास करने की शक्ति होती है, जैसे कि म्यूनिसिपैलिटीज़, पंचायत ये हो गई, और जो भी स्टैट्यूटरी और नॉन स्टैट्यूटरी बॉडीज़ हैं, ठीक है, जिनको फाइनेंशियल रिसोर्सेज मिलती हैं गवर्नमेंट के द्वारा, जैसे कौन सी हो गई, सी एस I R वगैरह, ओ एन जी सी। ठीक है, तो अब आपको ये समझ में आ गया होगा इससे कि ये चारों ही इसके अंदर सम्मिलित हैं। ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। एक पॉइंट मैं यहाँ पर बता दूं कि जुडिशियरी इसके अंदर एक स्टेट के रूप में नहीं आती है, ये एक अलग बॉडी है। ठीक है, तो ये स्टेट के अंतर्गत इंक्लूड नहीं होगी।
फिर हम देखते हैं कि इनमें से कौन सा, किसने ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी के मध्य में श्रीलंका पर विजय प्राप्त की थी और लगभग 50 वर्षों तक इस पर शासन किया था। तो वो कौन सा वंश था? ये था चोल वंश। ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। फिर आती है बात कि किस क्षेत्र में ताम्रपाषाणिक लोग जो थे वो खाने के लिए मछली और चावल पर निर्भर थे, जो अभी भी देश के उस हिस्से में लोकप्रिय आहार है। देखिए ऐसे क्वेश्चंस, इजी क्वेश्चन है ये, लेकिन इतनी बड़ी स्टेटमेंट देकर हमें कंफ्यूज करने का प्रयास किया जाता है। तो यहाँ पर हमारा जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा पूर्वी। ठीक है, वहाँ पर ये आज भी एक लोकप्रिय आहार है। देन आगे बढ़ते हैं। उद्दालक आरुणि और जो उनके पुत्र थे श्वेतकेतु, इनके बीच में ब्राह्मण की पहचान और आत्मा के विषय में प्रसिद्ध बातचीत हुई थी। ये किस उपनिषद में दी गई है? ये दिया गया है छांदोग्य उपनिषद में। किसमें? छांदोग्य उपनिषद में। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें कहा गया है महावीर की शिक्षाओं का संबंध सिद्धशिला से था और जैन धर्म के मूल जो सिद्धांत थे वो मूल सूत्रों में दिए गए हैं। ये दोनों ही बातें बिल्कुल सही हैं। ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। फिर इसमें बात की गई है जैनुल अबीदीन जो कि कश्मीर के सुल्तान थे, उन्होंने एक कृत्रिम द्वीप बनाया था जिनको जैना लंका कहा जाता था और इसका निर्माण वूलर झील में करवाया गया था। ये दोनों बातें फिर से सही हैं, इसलिए ऑप्शन हो जाएगा हमारा करेक्ट ऑप्शन नंबर सी। देखिए करेक्ट स्टेटमेंट्स निकल रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप उनको इग्नोर करते हुए चलें, पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, इनको देख लीजिएगा। देन आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। मुगल काल से संबंधित पॉइंट्स दिए गए हैं। इसमें कहा गया है खान उल मंजिल जो होता था वो था एक बड़ा आवासीय महाविद्यालय और जो मुगल राजकुमारियां थी सलीमा सुल्तान और ज़ेबुन निसा, इन्होंने पुस्तकालय बनवाए थे और उस समय पर जो शिक्षा का माध्यम था वो आमतौर पर उर्दू था। तो पहला और दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, लेकिन उर्दू शिक्षा का माध्यम नहीं था। पर्शिया, पर्शियन लैंग्वेज और अरबिक लैंग्वेजेस थी शिक्षा का माध्यम। तो कौन सा स्टेटमेंट सही हो जाएगा? Option number B, one and two. आगे देखते हैं। अब इसमें हमको देखना है, सुमेलित करना है बेसिकली। तो पद्म सुंदर अकबर शाही श्रृंगार दर्पण से सुमेलित है, सिद्धचंद्र उपाध्याय भानुचंद्र चरित्र से और जगन्नाथ पंडित रस गंगाधर से। ये आपस में one A two B three C, option A correct हो जाएगा। पद्म सुंदर का सुमेलन किससे है? अकबर शाही श्रृंगार दर्पण, देन सिद्धचंद्र उपाध्याय, भानुचंद्र चरित्र, जगन्नाथ पंडित, रस गंगाधर। देखिए बुक्स थोड़ा लर्न करना टफ होता है तो इनको आप दो तीन बार पढ़ लीजिए ताकि आपको याद हो जाए। फिर आता है कि अकबर के समय में पुर्तगाली पुजारी द्वारा राज्यसभा में यूरोपीय चित्रकला पेश की गई थी और मुगल काल के दौरान संगीत जो था वो हिंदू मुस्लिम एकता का एक माध्यम था। तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है? ये दोनों ही बातें सही हैं, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। फिर आता है कि डच फैक्ट्रियां जो थी वो कहाँ स्थापित की गई थी? मसूलीपट्टनम, पेट्टापोली, देवानामपट्टनम और पुलिकट, ये चारों ही जगह स्थापित की गई थी। ऑप्शन होगा one two three and four, option B correct होगा। यहाँ पर वन मिसिंग है तो ये याद रखिएगा, one two three four, option B correct है। ठीक है, फिर कहा गया है कि जब कंपनी ने सम्राट से दीवानी कार्यों का अधिग्रहण कर लिया गया था तो उप दीवान किसको नियुक्त किया गया था? उप दीवान जो था वो मोहम्मद रजा खान और राजा शताब रॉय, दोनों लोगों को ही नियुक्त किया गया था। तो जो मोहम्मद शिता, मोहम्मद रजा खान थे, ये बंगाल के उपदीवान बने थे और राजा शताब रॉय जो थे, ये बिहार के उपदीवान बने थे। ठीक है तो ऑप्शन यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। देन प्रथम कर्नाटक युद्ध के संबंध में पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है ये ऑस्ट्रियाई उत्तराधिकार के युद्ध का विस्तार था और ये एक्सला चैपल की जो संधि थी उसके साथ समाप्त हुआ। इसकी शुरुआत यूरो, यूरोप में सप्तवर्षीय युद्ध से हुई थी। तो पहला और दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है प्रथम कर्नाटक वॉर के संबंध में, लेकिन इसका संबंध तृतीय कर्नाटक वॉर से है, ना कि फ़र्स्ट से। तो यहाँ पर बात होगी, स्टेटमेंट जो सही है वो होगी one and two, option number B. फिर आता है कि पुवैया के जो राजा थे उनको किसे मारने के लिए अंग्रेज़ों से बड़ी रकम मिली थी? तो उनको मिली थी फैज़ाबाद के मौलाना अहमदुल्ला को मारने के लिए बड़ी रकम। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। फिर बात आती है कि किसने अपनी कविता भारत तीर्थ में लिखा था कि the West has open its doors, यानी कि पश्चिम ने अपने द्वार खोल दिए हैं। तो ये भारत तीर्थ कविता किसकी थी, अगर हमें पता होगा तो हम ये जान जाएँगे। ये कविता थी रविंद्रनाथ टैगोर की। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें कहा गया है कलकत्ता के मोहम्मडन साक्षरता सोसाइटी यानी कि मोहम्मडन लिटरेसी सोसाइटी को स्थापित किया गया था अठारह में और इसकी स्थापना नवाब अब्दुल लतीफ़ ने की थी। तो यहाँ पर कौन सा स्टेटमेंट हमारा सही है? दोनों ही बातें सही हैं, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। फिर हम देखते हैं ये जो अकाल दिए हैं इनको उनके वर्षों से सुमेलित करना है। कौन सा अकाल कब आया? तो जो बंगाल अकाल था ये सुमेलित होगा 1883 से, सॉरी यहाँ पर 1883 का ऑप्शन नहीं है, यहाँ पर किससे सुमेलित होगा? पहले हम ऑप्शन देख लेते हैं कौन सा करेक्ट होगा। ऑप्शन ए करेक्ट होगा। तो जो बंगाल अकाल है वो है 1769-70 से, और उड़ीसा अकाल 1866 से, और बंगाल का भीषण अकाल यानी कि ग्रेट बंगाल फेमाइन ये आया था 1942-43 में, राइट। तो ये आपस में सामने सामने सुमेलित हो जाएँगे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें कहा गया है नील विद्रोह पश्चिम बंगाल के नादिया जिले में शुरू हुआ था और जो बाद के वर्षों में नील विद्रोह को गांधी जी के अहिंसक सत्य का सत्याग्रह जो था उसका पूर्वगामी गामी माना जाता है। तो ये दोनों स्टेटमेंट्स हमारी सही हैं, ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इनको हमें क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है। तो अब देख लेते हैं कौन सा होगा। इल्बर्ट बिल आई थी 1883 में, देन पंजाब भूमि अलगाव अधिनियम आया था 1900 में, और सम्मति आयु अधिनियम कब आया था 1891 में, और भारतीय टेलीग्राफ अधिनियम आया था 1885 में। तो इसमें हमारा जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो होगा 1432, यानी कि ऑप्शन नंबर सी, राइट।
फिर देखते हैं 1875 के दक्कन के जो दंगे हुए थे उसमें रिलेटेड पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है इस आंदोलन को पूना सार्वजनिक जो सभा थी उसका समर्थन मिला था और दक्कन दंगा आयोग जो था इसकी स्थापना 1888 में, इसकी जो स्थापना की गई थी उसने अपनी रिपोर्ट 1888 में दी थी। तो कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है? पहला बिल्कुल सही है, इसको पूना सार्वजनिक सभा का समर्थन मिला था। दूसरी स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है क्योंकि इसको, इसने अपनी रिपोर्ट 1878 में दी थी, ना कि 1888 में। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। देन इस क्वेश्चन में बात की गई है कि जो निचली जातियों थी उन्होंने उच्च जातियों के रीति रिवाजों और शिष्टाचार को अपनाने की कोशिश की, उनकी नकल करने की कोशिश की। तो इसको संस्कृतिकरण शब्द दिया गया, यानी कि संस्कृताइजेशन। तो ये जो शब्द था ये किसने दिया है? ये शब्द दिया गया है एम एन श्रीनिवास के द्वारा। किसके द्वारा? एम एन श्रीनिवास के द्वारा। इस क्वेश्चन में बात की गई है सिख सुधार आंदोलन की। इसमें कहा गया है कि निरंकारी आंदोलन की शुरुआत बाबा दयाल ने की थी और सिंह सभा आंदोलन का उद्देश्य था कि सिख गुरुद्वारों के जो काम और प्रबंधन है उसमें सुधार लाना। तो पहला स्टेटमेंट हमारा बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन दूसरा इनकरेक्ट है क्योंकि सिख सभा आंदोलन का ये उद्देश्य नहीं था, ये उद्देश्य था अकाली आंदोलन का। ठीक है, तो करेक्ट स्टेटमेंट जो हमारा हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन वो हो जाएगा option number A. Next question देख लेते हैं। बात की गई है आर्य महिला सभा, इसको स्थापित किया गया था पंडिता रामाबाई के द्वारा आर्य महिला सभा की स्थापना की गई थी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें कहा गया है स्वराज पार्टी के संदर्भ में पॉइंट्स दिए गए हैं। इसका गठन हुआ था विधान परिषद में प्रवेश पर असहमति के कारण। ठीक है, तो ये आपको पता है, ये स्टेटमेंट हमारा बिल्कुल सही है, लेकिन इसको मोतीलाल नेहरू को कहा गया है इसके पहले अध्यक्ष थे, जबकि ये पहले अध्यक्ष ना होकर कौन थे? सचिव, यानी कि सेक्रेटरी थे ये। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर केवल ए हो जाएगा। मोतीलाल नेहरू अगर सचिव थे तो अध्यक्ष कौन था? हमारे सी आर दास जो थे वो अध्यक्ष थे, राइट। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सांप्रदायिक पुरस्कार यानी कि कम्युनल अवार्ड्स में किसके लिए अलग से निर्वाचक मंडल की बात की गई थी? सिखों, मुसलमानों, यूरोपीय, आंग्ल भारतीय, भारतीय ईसाई और दलित वर्ग, इन सभी के लिए की गई थी। इसलिए करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा हमारा? ऑप्शन नंबर डी, यानी उपरोक्त सभी। देन नेक्स्ट देख लेते हैं all India states people's conference. कहा गया है कि ये रियासतों के राजनीतिक आंदोलनों का एक समूह था और इसका पहला सत्र बॉम्बे में हुआ, पहला अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में हुआ। तो पहला और दूसरा स्टेटमेंट सही है, तीसरा इनकरेक्ट है क्योंकि इसका पहला अधिवेशन 1927 में हुआ था। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं, फिर देखते हैं कि इसमें कहा गया है भारत में से, भारत में निम्नलिखित में से किस मामले में फिलिप्स प्रैट जो एक विदेशी थे उनको, उन पर मुकदमा चलाया गया था। तो वो कौन सा था? वो था हमारा मेरठ षड्यंत्र मामला। मेरठ षड्यंत्र मामले में ऐसा हुआ था। तो मेरठ षड्यंत्र हुआ कब था?
1929 में क्या हुआ था कि जो भी लेफ्टिस्ट लीडर्स थे, ट्रेड यूनियन के लीडर्स जो बेसिकली कम्युनिस्ट विचारधारा से प्रभावित थे और कुछ ऐसे भी जो नहीं भी प्रभावित थे, उनके अगेंस्ट एक केस कर दिया था ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा। मतलब एक फालतू का केस बना दिया गया था, क्योंकि एक तरह से ब्रिटिशर्स जो थे वो कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी के बढ़ने से काफ़ी ज़्यादा डरे हुए थे। तो उन्होंने देखा कि इंडिया में भी इसको काफ़ी बढ़ावा मिल रहा है, इसलिए ये उनके ऊपर केस लगा दिया गया था। और इसमें जो इन्वॉल्व लोग थे वो मेन थे हमारे ऐसे डांगे, देन शौकत उस्मानी, उसके बाद थे मुजफ्फर अहमद। ठीक है, तो ये लोग मेन थे। अगर इनका रिलेशन आ जाए कौन सी कॉन्स्पिरेसी मामले से था तो ये हो जाएगा मेरठ षड्यंत्र मामला 1929 का। तो इनके ऊपर तीन चार साल केस चला था। इसके अलावा जो एक और अंग्रेज थे उनका नाम था बेंजामिन फ्रांसिस ब्रैडले। ठीक है, तो ये हमने देख लिया इसके बारे में। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इसमें बात की गई है कि आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 में वित्त वर्ष 2020-21 के लिए सात परसेंट से साढ़े सात परसेंट की वृद्धि का अनुमान है। ठीक है, और अक्टूबर दिसंबर 2019 की जो तिमाही थी इसमें जीडीपी वृद्धि दर सात सालों में सबसे कम थी। तो इसमें हमारा कौन सा स्टेटमेंट सही है? दूसरा सही है, पहला इनकरेक्ट है, क्योंकि इसमें जो वृद्धि दर का लक्ष्य बताया गया था वो बताया गया था सिक्स परसेंट से सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट, ना कि सात से साढ़े सात। तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि बाय बैक कर का संबंध किससे है? बाय बैक कर के रिलेशन में पॉइंट्स दिए गए हैं। पहले में कहा गया है बाय बैक कर वहां लागू होता है जहां कोई कंपनी शेयर धारकों को जारी किए गए शेयरों को वापस खरीदती है। उसके बाद कहा जा रहा है वर्तमान में बाय बैक कर केवल असूचीबद्ध कंपनियों पर लागू होता है। तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ये दोनों ही स्टेटमेंट्स बिल्कुल करेक्ट है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, जैसे अब ये बाय बैक लिखा है तो शायद आपका उतना ध्यान ना जाए, तो ऐसे जो इंग्लिश टर्म्स होते हैं उनको एक बार इंग्लिश में देख लेना चाहिए ताकि हम समझ सकें। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। त्वरित सुधारक कार्यवाही यानी कि पीसीए, प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन, इससे रिलेटेड पॉइंट्स दिए गए हैं। इसे 2002 में पेश किया गया था। ये बैंकों के लिए एक संरचित प्रारंभिक हस्तक्षेप तंत्र है जो लाभप्रदता के नुकसान के कारण खराब स्थिति में पहुंच चुके हैं ऐसे बैंक्स उनके लिए। और उसके बाद कहा गया है कि ये वाणिज्यिक बैंकों, सहकारी बैंकों और एनबीएफसी पर लागू होता है। ठीक है, तो इसमें हमारा करेक्ट स्टेटमेंट पहला और दूसरा है, क्योंकि ये जो पीसीए है ये केवल वाणिज्यिक बैंकों में होता है, ना कि कोऑपरेटिव बैंक्स और एनबीएफसीज, इनमें नहीं होता है, इनके लिए एक्सटेंडेड ये नहीं है। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा हमारा? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वन एंड टू, यानी ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट देखते हैं, मसाला बॉन्ड्स के संदर्भ में पॉइंट्स दिए गए हैं। ये रुपए मूल्य वाले बॉन्ड है। आईएफसी द्वारा 2014 में पहला मसाला बॉन्ड जारी किया गया था और इन्हें आरबीआई की बाह्य वाणिज्यिक उधार नीति के तहत विनियमित किया जाता है। तो इसमें कौन सा स्टेटमेंट सही होगा? ये तीनों ही स्टेटमेंट्स हमारे बिल्कुल करेक्ट है। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number D, one two one three.
फिर देखते हैं पूंजी स्कीम के संदर्भ में पॉइंट्स दिए गए हैं। ये एक धोखाधड़ी निवेश घोटाला है। उसके बाद कहा गया है इन योजनाओं में निवेश करने वाले बहुत आसान है, ठीक है, सॉरी इस योजनाओं में निवेश करना बहुत आसान है, तो ये बिल्कुल सही है, तभी लोग इसमें स्कीम में निवेश करते हैं। और ये एक धोखाधड़ी निवेश घोटाला है, इसमें कोई भी बेनिफिट नहीं मिलता, ये फालतू का बेवकूफ़ बनाया जाता है लोगों को। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर, पहले तीसरा स्टेटमेंट भी एक बार देख लेते हैं। तीसरे में कहा गया ये उच्च ब्याज दर प्रदान करते हैं, तो ये बेवकूफ़ बनाते हैं कि उच्च प्रदान ब्याज दर प्रदान किया जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ होता ही नहीं है क्योंकि ये धोखाधड़ी करते हैं बेसिकली। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? Option number C, one two and three. फिर अगले क्वेश्चन में आते हैं, इसमें कहा गया है श्रम बल भागीदारी दर आबादी में श्रम बल में व्यक्तियों के प्रतिशत के रूप में परिभाषित किया जाता है और ये आनुपातिक बेरोजगारी को श्रम बल में बेरोजगार व्यक्तियों के प्रतिशत के रूप में परिभाषित किया जाता है। इसको एक बार इंग्लिश में देख लेते हैं, थोड़ा इजी हो जाएगा। लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट क्या होता है, इसको डिफाइन किया जाता है as a percentage of persons in labour force. पूरी पॉपुलेशन में लेबर फोर्स में जो लोग हैं उनके परसेंटेज जो होता है उसको कहा जाता है लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट। उसके बाद प्रपोर्शन अनएम्प्लॉयड, ये कैसे किया जाता है? Percentage of persons unemployed among the persons in the labour force. Labour force में जितने लोग हैं उनमें जो लोग अनएम्प्लॉयड हैं उसको कहा जाता है प्रपोर्शन अनएम्प्लॉयड। तो इसमें हमारा स्टेटमेंट करेक्ट कौन सा होगा? दोनों ही बातें बिल्कुल सही हैं, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। देन मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना के संदर्भ में कहा गया है देश की सभी, देश के जितने भी किसान हैं सभी को दो साल के अंतराल पर प्रदान किया जाता है। नमूना परीक्षण रिपोर्टिंग की लागत केंद्र सरकार द्वारा वहन की जाएगी और मिट्टी के नमूनों का परीक्षण पाँच मापदंडों पर किया जाएगा। लगभग साढ़े बाईस करोड़ मृदा स्वास्थ्य कार्डों को अभी तक बांटा जा चुका है। तो इसमें कौन सी स्टेटमेंट हमारी सही है? ये बाकी तो सारी स्टेटमेंट सही है, लेकिन इसको पाँच मापदंडों पे नहीं, बारह मापदंडों पे, ट्वेल्व पैरामीटर्स पे मेजर किया जाता है, राइट। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option one two and four. तो ये बताइए कि ये योजना किस वर्ष लॉन्च की गई थी और एग्जैक्ट डेट क्या थी लॉन्च करने की, ठीक है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं। ये कमेंट सेक्शन में रिप्लाई कर कर बताइएगा, कमेंट कर कर। अब इसमें देखते हैं अगले क्वेश्चन को। इसमें कहा गया है कि बागवानी किस्मों में से कौन सा सही सुमेलित है? पूसा सांभा 1850 चावल, पूसा अदिति अंगूर, पूसा सोना प्याज। तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए, तीनों ही करेक्ट है। तो देखिए ऐसे क्वेश्चंस को तो रटना ही पड़ेगा, दो बार देख लीजिए इसको तो याद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, इस क्वेश्चन में बात की गई है आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 के संबंध में कहा गया है कि मत्स्य क्षेत्र जो है उसमें प्राथमिक स्तर पर लगभग 16 मिलियन मछुआरों और मछुआरा जो मछली पालक हैं उनको आजीविका प्रदान की जाएगी और 2016 में एक स्वतंत्र मत्स्य विभाग बनाया गया था। तो पहली बात बिल्कुल सही है, लेकिन दूसरा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है क्योंकि ये मत्स्य विभाग 2019 में बनाया गया था। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हमारा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए।
ठीक है, क्योंकि पहली स्टेटमेंट सही है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें औद्योगिक क्षेत्र के बारे में कहा गया है कि 2019-20 के लिए जो अनुमानित वृद्धि दर है वो ढाई परसेंट की है। पेट्रोलियम उत्पाद, लोहा और इस्पात, मोटर वाहन और अन्य परिवहन उपकरण जो कंपनियां हैं, इन्होंने मंदी में एक प्रमुख योगदानकर्ता की भूमिका निभाई है। ये क्षेत्र कुल सकल मूल्य के 30 परसेंट के करीब योगदान देता है। तो इसमें हमारे ये तीनों ही स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही हैं। ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। फिर आगे देखते हैं, पीएलएफएस के अनुमानों के अनुसार कहा गया है 2011-12 और 2017-18 के बीच जो नियमित वेतन कर्मचारियों की हिस्सेदारी है उसमें 50 प्रतिशत की वृद्धि हुई है और महिला श्रमिकों के अनुपात में 80 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। तो इसमें कौन सा स्टेटमेंट सही है? दोनों ही स्टेटमेंट्स हमारे यहाँ पर इनकरेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, क्यों इनकरेक्ट हो जाएंगे? क्योंकि जो नियमित वेतन कर्मचारी है उनकी हिस्सेदारी में पाँच प्रतिशत की वृद्धि हुई है और महिला श्रमिकों के अनुपात में आठ प्रतिशत की वृद्धि हुई है, राइट। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं, इनकरेक्ट है सॉरी, और ये इसका करेक्ट होगा। तो हमने देख लिया इस क्वेश्चन को। आगे बढ़ते हैं। पर्यटन क्षेत्र के संबंध में कहा गया है 2017-18 में विश्व स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय पर्यटक आगमन में धीमी वृद्धि देखी गई और उत्तर प्रदेश विदेशी पर्यटकों को आकर्षित करने वाले शीर्ष पांच राज्यों में शामिल रहा है। ई वीजा योजना जो है वो 169 देशों के लिए अब उपलब्ध हो चुकी है। तो कौन से इसमें स्टेटमेंट सही है? ये तीनों ही स्टेटमेंट सही है। ऑप्शन हो जाएगा हमारा करेक्ट ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं। कॉबवेब परिघटना यानी कि कॉबवेब फिनोमिना, तो इसमें कहा गया है ये एक परिघटना को संदर्भित करता है जहां कुछ सामानों की कीमतों में उतार चढ़ाव होता है जो प्रकृति में चक्रीय होते हैं यानी साइक्लिक होते हैं। फिर कहा गया ये विचार हंगरी के अर्थशास्त्री निकोलस कोल्डर द्वारा प्रस्तावित किया गया है। तो इसमें हमारे दोनों स्टेटमेंट्स फिर से करेक्ट हो जाएंगे, ऑप्शन सी करेक्ट है, राइट। देखिए इसका एग्जाम्पल हम लोग ले सकते हैं एग्रीकल्चर प्रोड्यूस से, हम प्रोड्यूस को देखकर हम कॉबवेब जो परिघटना है फिनोमिना उसको समझ सकते हैं, राइट। तो वो कभी जब डिमांड और सप्लाई पर डिपेंड करता है इसीलिए उसके कीमतों पर उतार चढ़ाव देखा जाता है। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कोरोना वायरस प्रकोप के बीच निर्यातकों को राहत देने के लिए सरकार ने क्या कदम उठाए हैं? तो पहला स्टेटमेंट दिया हुआ है कि भारत ने उन देशों से आग्रह किया है जिनके साथ एफटीए है यानी कि फ्री ट्रेड अग्रीमेंट, वह अस्थायी रूप से मूल के प्रमाण पत्र के बिना माल के आयात की अनुमति दें और प्रक्रिया को आसान बनाने के लिए ये एक ऑनलाइन पोर्टल शुरू किया गया है। तो कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही होगा? ये दोनों ही स्टेटमेंट्स हमारे यहाँ पर सही हैं। ऑप्शन हो जाएगा correct option number C, right. Then next question में बात की गई है गिनी गुणांक की यानी गिनी कोएफिशिएंट की। कहा गया है लॉरेंस वक्र से व्युत्पन्न होता है यानी कि ये डिराइव होता है लॉरेंस कर्व से और इसका उपयोग किसी देश में आर्थिक विकास के संकेतक के रूप में किया जा सकता है। आय या धन के वितरण का ये एक आलेखिक निरूपण है यानी कि एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है। ठीक है, तो कुछ वर्ड्स इंग्लिश के ज़्यादा ईजी होते हैं, आप उनको देख सकते हैं। यहाँ पर हमारा जो स्टेटमेंट करेक्ट होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए।
ठीक है, यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए। और ये जो है ये स्टेटमेंट दिया है लॉरेंस कर्व से रिलेटेड, ना कि गिनी कोएफिशिएंट से रिलेटेड। ठीक है, देन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बेंचमार्क क्रूड, ये कच्चे तेल के खरीदारों और विक्रेताओं के लिए संदर्भ मूल्य के रूप में कार्य करता है, यानी कि it serves as a reference price for buyers and sellers of crude oil. और ये प्राथमिक बेंचमार्कों में जो होते आते हैं वो आते हैं West Texas Intermediate, Brent blend और दुबई क्रूड। हाल ही में ब्रेंट क्रूड की कीमतें नकारात्मक हो गई थी। देखिए थोड़े दिन, दिन पहले अगर आपने कुछ महीनों पहले न्यूज़ देखी हो तो उसमें आया था कि जो क्रूड ऑयल है उसकी जो वैल्यू है वो नेगेटिव में चली गई थी। लेकिन कौन से की चली गई थी? यहाँ पर जो प्राथमिक, जो प्राइमरी बेंचमार्क्स होते हैं जिससे रिलेट करते हैं कि क्रूड ऑयल की वैल्यू क्या है, वो तीन है। कौन कौन से हैं? West Texas Intermediate, Brent blend और दुबई क्रूड। तो इसमें इंडिया किसको रेफर करता है पहले तो हम ये देख लें। देखिए इंडिया को जो कीमतों का इंडिया में निर्धारण होता है क्रूड ऑयल की, वो होता है ब्रेंट क्रूड से। लेकिन जो हुआ था जिसका नेगेटिव चला गया था जिस बेंचमार्क का, वो था वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट, जिसका रिलेशन यूएस से है ना कि इंडिया से। इसलिए इंडिया को उतना बेनिफिट नहीं हो पाया था कि इंडिया सस्ता होने पर इसको ज़्यादा खरीद सके, क्योंकि इसकी कीमतें नेगेटिव गई थी। तो ये कुछ बेंचमार्क्स हैं कि जिससे निर्धारित होती हैं कीमतें, लेकिन सिर्फ यही नहीं है, और सारे काफ़ी हैं, लेकिन मेन मेन यही यही है। तो पहला जो स्टेटमेंट है कि कच्चे तेल के खरीदारों और विक्रेताओं के लिए रेफरेंस प्राइस ये प्रदान करते हैं, रेफरेंस प्राइस के रूप में ये कार्य करते हैं। और ये जो प्राथमिक बेंचमार्क है उनमें ये तीन आते हैं बेसिकली, और भी कई सारे हैं। ठीक है, और इंडिया के लिए कौन सा है? इंडिया के लिए है ब्रेंट क्रूड। ठीक है, और जिसकी कीमतें नेगेटिव हुई थी वो कौन सा था? वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट। तो यहाँ पर जो थर्ड स्टेटमेंट है वो हमारा इनकरेक्ट हो जाएगा क्योंकि इसकी कीमत नेगेटिव नहीं हुई थी। तो कौन सा हमारा करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा? One and two, option A correct हो जाएगा। आगे देखते हैं देन फिर कहा गया है कि बजट 2020 के अनुसार किन पुरातात्विक स्थलों को संग्रहालय के साथ प्रतिष्ठित स्थलों के रूप में विकसित किया जाएगा। तो किसको किसको किया जाएगा 2020 के बजट में कहा गया है वो आर्कियोलॉजिकल साइट्स जिनको डेवलप किया जाएगा आइकॉनिक साइट्स विद म्यूजियम्स में। तो राखीगढ़ी, हस्तिनापुर, शिवसागर, धौलावीरा, आदिचनलूर और कौशाम्बी लोथल। तो जो टॉप फाइव है उनको किया जाएगा, लेकिन कौशाम्बी और लोथल इसमें इंक्लूडेड नहीं है। करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा हमारा? ऑप्शंस देख लेते हैं। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा one two three four and five, option number C. ठीक है, देन कृषि उत्पादों के परिवहन में किसानों की सहायता के लिए नागरिक उड्डयन मंत्रालय द्वारा एक योजना शुरू की गई है, उसका नाम क्या है? देखिए ऐसे ही ऑप्शंस आते हैं कि बिल्कुल सिमिलर होंगे, तो इसमें जो हमारा करेक्ट ऑप्शन है वो है कृषि उड़ान, राइट। आगे बढ़ते हैं, इसमें बात की गई है कि भारत में विश्व के क्षेत्रफल का 2.4 परसेंट हिस्सा है और दुनिया की आबादी का कितना हिस्सा है? 17.5 परसेंट। फिर कहा गया है अमेरिका में विश्व के क्षेत्रफल का 7.2 परसेंट भाग है और जनसंख्या का 4.5 परसेंट। देखिए पहला तो आपको समझ आ गया होगा, बिल्कुल सही है इजी है, लेकिन नेक्स्ट क्वेश्चन को थोड़ा नेक्स्ट क्वेश्चन कंफ्यूजिंग है, आपको शायद ना पता हो, लेकिन ये दोनों ही स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही हैं। इनके पास क्षेत्रफल 7.2 परसेंट है, लेकिन पॉपुलेशन कितनी है? केवल 4.5 परसेंट। और हमारे पास कितना है? 2.4 परसेंट क्षेत्रफल है और पॉपुलेशन है 17.5 परसेंट। कितना डिफरेंस है? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। देन इस क्वेश्चन को देख लेते हैं, इनमें से कौन सा कथन गलत पूछा गया है। इसमें कहा गया है दुनिया के 10 सबसे अधिक जनसंख्या वाले देशों में भारत की तुलना में केवल बांग्लादेश की जनसंख्या घनत्व अधिक है। जो सबसे 10 टॉप पॉपुलेटेड कंट्री हैं उनमें केवल बांग्लादेश का जनसंख्या जो घनत्व है, पॉपुलेशन डेंसिटी, वो ज़्यादा है। और संयुक्त राष्ट्र के अनुमान के अनुसार विश्व जनसंख्या 2000 से 2010 के दौरान 4.23% की वार्षिक दर से बढ़ी है, एनुअली बढ़ी है। तो यहाँ पर हमारा पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा इनकरेक्ट होगा क्योंकि 4.23% की एनुअली नहीं बढ़ी है, वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। ये 1.23% से एनुअली बढ़ी है। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि गलत कथन पूछा गया है यहाँ पर, point to be noted, right. Next question की तरफ बढ़ते हैं। सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में पिछले जनगणना दशक की तुलना में 2001 और 2011 की जनगणना के दौरान प्रतिशत में गिरावट आई है, सिवाय किसके? छत्तीसगढ़, तमिलनाडु और पुदुचेरी। तो इसमें हमारा जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, कि इनके सिवाय, इन तीनों राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के सिवाय पिछले जनगणना दशक की तुलना में यानी 2001 से 11 की जनगणना के दौरान प्रतिशत में गिरावट देखी गई है। ठीक है, सिर्फ इन तीनों जगहों को छोड़कर। देन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में राज्यों को उनके बढ़ते हुए क्रम में दशकीय वृद्धि के अनुसार व्यवस्थित करना है, यानी कि डिकेडल ग्रोथ के अनुसार। तो कौन सा इसमें करेक्ट होगा? इसमें हो जाएगा हमारा सबसे पहले ऑप्शन देख लेते हैं। करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पर हमारा सी, यानी कि सबसे पहले उत्तराखंड, देन जम्मू कश्मीर, पंजाब और यूपी। ठीक है, ये करेक्ट आंसर है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें कहा गया है 2011 की जनगणना के अनुसार फिर से कुल आबादी का 37.36% शहरी आबादी है और यूपी में जो ग्रामीण लिंगानुपात है वो 918 है। देखिए census के क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन अब वो थोड़ा डायरेक्ट क्वेश्चन के बजाय थोड़े इनडायरेक्ट क्वेश्चन पूछते हैं जो थोड़े डिफिकल्ट होते हैं। तो यहाँ पर ग्रामीण लिंगानुपात पूछा है, ना कि लिंगानुपात। तो यहाँ पर हमारा जो स्टेटमेंट सही होगा वो केवल दूसरा होगा, पहला स्टेटमेंट इनकरेक्ट है क्योंकि शहरी आबादी इसके हिसाब से thirty one point thirty one point three six percent है। ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं। जस्ता के संदर्भ में यानी कि जिंक से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है देश में छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा जिंक के भंडार हैं। फिर कहा गया है इसका सबसे ज़्यादा उत्पादन मध्य प्रदेश में होता है। फिर कहा गया है कि जस्ता के साथ सीसा और टिन मिलाकर सोल्डर का निर्माण होता है। सोल्डर का निर्माण कैसे होता है? जस्ता और सीसा को मिलाकर। तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा? इसमें करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number B, right, option B correct हो जाएगा।
यानी कि केवल तीसरा ही सही है, क्योंकि जिंक के सबसे ज़्यादा भंडार और सबसे ज़्यादा उत्पादन कहाँ पर होता है? सबसे ज़्यादा दोनों ही चीज़ें होती हैं राजस्थान में, राइट, राजस्थान में होती हैं, इसलिए बी ऑप्शन करेक्ट है। इस क्वेश्चन में भारत में रेशम उत्पादन के संबंध में पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है कि कर्नाटक भारत का सबसे बड़ा रेशम उत्पादक है और आंध्र प्रदेश देश का सबसे बड़ा शहतूत रेशम का उत्पादक है, यानी कि मलबेरी सिल्क प्रोड्यूसर। फिर असम में देश का सबसे ज़्यादा एरी रेशम यानी कि एरी सिल्क प्रोडक्शन होता है। तो कौन सा इसमें हमारा करेक्ट स्टेटमेंट होगा? इसमें करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा ए, राइट। दूसरा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है क्योंकि सबसे ज़्यादा जो मलबेरी सिल्क का उत्पादन होता है वो कहाँ होता है? कर्नाटका में, और सेकंड नंबर पे आता है आंध्र प्रदेश। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात की गई है राज्य को उनके उच्चतम उत्पादन से सुमेलित करना है। तो कौन सा इसमें करेक्ट होगा? इसमें करेक्ट हो जाएगा हमारा जम्मू कश्मीर बादाम, देन आंध्र प्रदेश केला, गुजरात नींबू, महाराष्ट्र संतरा। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, right. One A, two B, three C and four D. इसमें कहा गया है कि भारत में सबसे ज़्यादा कृषि निर्यात समुद्री उत्पादों का होता है, कृषि निर्यात समुद्री उत्पादों का होता है और सबसे ज़्यादा कृषि आयात वनस्पति तेल का होता है। तो यहाँ पर भी दोनों स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। देखिए जो स्टेटमेंट सही है लेकिन उनको एक बार ध्यान से देख लीजिएगा अगर आपको नहीं पता है। देन जिला और उत्पादन को मिलाना है अब हमें, तो कौन सा इसमें करेक्ट हमें देखना है, कौन सा सही सुमेलित है, एक्चुअली मिलाना नहीं है, तो कौन सा इसमें सही सुमेलित है? तो इसमें गोरखपुर केला बिल्कुल सही है, आगरा भिंडी, जालौन मटर और मैनपुरी टमाटर, ये चारों ही बिल्कुल सही हैं। ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा one two three and four, ठीक है। देन देशों को उनके प्राकृतिक गैस भंडार के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित करना है। तो सबसे ज़्यादा प्राकृतिक गैस के भंडार कहाँ पाए जाते हैं? तुर्कमेनिस्तान में, राइट, तुर्कमेनिस्तान में। फिर आता है कतर में, उसके बाद आता है ईरान, देन रूस। यानी करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Four two three and one. Next question की तरफ बढ़ते हैं। इन देशों को 2018-19 में भारत में एफडीआई प्रवाह के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित करना है। सबसे ज़्यादा एफडीआई भारत में एफडीआई इनफ्लो किस देश से हुआ है? तो इसमें सबसे ज़्यादा कौन से देश का हुआ है? सबसे ज़्यादा हुआ है अमेरिका, देन यूके, उसके बाद आएगा नीदरलैंड्स, फिर जापान। ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा one two three and four सब, ठीक है। US, UK, Netherlands and Japan. Then अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें कहा गया है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में तीन मेगा सिटीज़ हैं और यूएस के अनुसार भारत में, सॉरी यूएन के अनुसार भारत में पाँच मेगा सिटीज़ हैं और 2011 की जनगणना के अनुसार ग्रेटर मुंबई सबसे बड़ी मेगा सिटी है। तो इसमें हमारी ये तीनों ही बातें बिल्कुल सही हैं। यूएन के अनुसार यहाँ पर पाँच मेगा सिटीज़ हैं, लेकिन 2011 की जनगणना के अनुसार यहाँ पर तीन मेगा सिटीज़ हैं। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। देन इसमें कहा गया है भारत में दुनिया में अधिकतम ग्रामीण आबादी रहती है और बांग्लादेश में पाकिस्तान की तुलना में ग्रामीण आबादी अधिक है, मतलब बांग्लादेश में ग्रामीण आबादी ज़्यादा है और बांग्लादेश की तुलना में इंडोनेशिया में ग्रामीण आबादी अधिक है। तो यहाँ पर कंपैरिजन किया गया है। तो ये क्वेश्चंस ऐसे ही फॉर्म होते हैं जो थोड़े से टफ लगे, भले ही वो आपको आते हों लेकिन आप कंफ्यूज हो जाएं, इसी तरह से क्वेश्चंस फ्रेम किए जाते हैं। तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन केवल ए होगा। दूसरा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है हमारा, क्योंकि अगर हम ग्रामीण आबादी के हिसाब से देखें तो सबसे ज़्यादा पाई जाती है इंडिया में, देन चाइना में, फिर पाकिस्तान में, देन इंडोनेशिया में, उसके बाद आता है हमारा बांग्लादेश। ठीक है, तो ये सीक्वेंस है ग्रामीण आबादी का। फिर आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति 2017, इसके हिसाब से कहा गया है नीति में जीडीपी के 2.5% तक सार्वजनिक स्वास्थ्य पर व्यय करने का प्रस्ताव है। 2035 तक राष्ट्रीय और उपराष्ट्रीय स्तरों पर टीएफआर यानी टोटल फर्टिलिटी रेट को कम करके कितना लाना है, एक तक लाना है। और पाँच वर्ष से कम आयु के जो बच्चे हैं उनकी मृत्यु दर को 2025 तक कम करके कितना करना है, 23 तक लाना है। ठीक है, तो इसमें जो हमारा करेक्ट स्टेटमेंट है वो है option number A, right. A सही है क्योंकि दूसरा स्टेटमेंट गलत है। यहाँ पर 2035 ना होकर 2000 कितना होगा, 25 तक। 2025 तक ही जो टीएफआर है उसको एक तक लाना है, ना कि 2035 तक। तो इन पॉइंट्स को एक बार देख लीजिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन में बात की गई है भारत में अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या के संदर्भ में कहा गया है जो टोटल एसटी की पॉपुलेशन है वो कितनी है, 49.74% पुरुषों की है और टोटल में 21.1% आबादी जो है वो मध्य प्रदेश में रहती है एसटी पॉपुलेशन की। तो इसमें कौन सा स्टेटमेंट हमारा करेक्ट होगा? इसमें जो करेक्ट स्टेटमेंट होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी केवल दूसरा स्टेटमेंट सही है। और पुरुषों की आबादी नहीं है 49.74%, ये फीमेल्स की आबादी है। तो रिमेनिंग कितनी हो गई, पुरुषों की हो गई। आप थोड़े मैथ से कैलकुलेट कर लीजिएगा। फिर आगे देखते हैं, राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को मुस्लिम जनसंख्या के घटते क्रम में हमें व्यवस्थित करना है। तो कौन सा इसमें हमारा करेक्ट होगा? इसमें हमारा करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी one two three four and five. देख लेते हैं क्या है सीक्वेंस करेक्ट। सब लक्षद्वीप पहले आएगा, फिर जम्मू कश्मीर, असम, पश्चिम बंगाल एंड केरला। ठीक है, कहा गया है कि यूपी में सबसे ज़्यादा हिंदू जनसंख्या चित्रकूट में और सबसे ज़्यादा मुस्लिम जनसंख्या मुरादाबाद में पाई जाती है। पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा इनकरेक्ट है क्योंकि सबसे ज़्यादा मुस्लिम जनसंख्या रामपुर में पाई जाती है। करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा option number A, right. Next question देखते हैं, धारा के संदर्भ में गलत कथन कौन सा है ये बताना है। तो कहा गया है कि जहाँ गर्म और ठंडी धाराएं मिलती हैं वो क्षेत्र बहुत ही ज़्यादा उत्पादक होता है और सभी जितनी भी गर्म धाराएं होती हैं वो भूमध्य रेखा से निकलती हैं। क्यूरोशियो धारा जो है वो एक ठंडी धारा है। तो यही स्टेटमेंट हमारा इनकरेक्ट है क्योंकि ये एक वार्म करंट है ना कि कोल्ड।
आगे बढ़ते हैं। इसमें कहा गया है कृष्णा और तुंगभद्रा नदी जो है वो एरामल्ला पहाड़ी के पास मिल जाती हैं और हीराकुड जो बांध है वो ब्राह्मणी नदी पर निर्मित होता है। तो इसमें जो हमारा करेक्ट स्टेटमेंट है वो है पहला, ठीक है, लेकिन जो इनकरेक्ट है वो है दूसरा वाला इनकरेक्ट है, क्योंकि ये निर्मित होता है महानदी पर, ना कि ब्रह्माणी नदी पर, हीराकुड बांध ना कि ब्रह्माणी नदी पर। तो ये वाला देख लीजिएगा, महानदी पर निर्मित होता है। आगे बढ़ते हैं। फिर कहा गया है मेटामॉर्फिक रॉक्स यानी कि रूपांतरित चट्टानों के संदर्भ में पॉइंट्स दिए गए हैं। इसका आयतन, दबाव और तापमान में परिवर्तन की कार्यवाही के तहत ही इसका निर्माण होता है। फिर कहा गया है चट्टानों की जो सामग्री है वो केमिकली मॉडिफाई हो जाती है। तो दोनों ही बातें बिल्कुल सही हैं, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, भारत में दक्षिणी पहाड़ियों के बारे में पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है शेवरॉय जो पहाड़ियाँ हैं वो तमिलनाडु के सलेम जिले के पास स्थित है और नल्ला मल्ला जो पहाड़ियाँ हैं वो आंध्र प्रदेश में है। कोडाई कोनाल प्रसिद्ध हिल स्टेशन है, पालनी पहाड़ियों पर स्थित है। तो इसमें जो हमारा करेक्ट है वो होगा ये तीनों ही स्टेटमेंट्स, यानी ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। तो इसको एक बार देख लीजिएगा, शेवरॉय पहाड़ियाँ कहाँ पर है, तमिलनाडु में है। ये स्टेटमेंट्स काफ़ी इन्फॉर्मेशन हमें प्रदान करती हैं, तो आप इनको ध्यान से देखते हुए चलिएगा। फिर कहा गया है नल्ला मल्ला जो पहाड़ियाँ हैं ये आंध्र प्रदेश में है और कोडाई कोनाल एक प्रसिद्ध हिल स्टेशन है पालनी पहाड़ियों पर। और ये पहाड़ियाँ मेनली कहाँ पर है, तमिलनाडु में, ठीक है। तो हमें पता चल गया कोडाई कोनाल पालनी हिल्स में है और ये तमिलनाडु में है। तो यहाँ पर हमारे सारे स्टेटमेंट्स करेक्ट हो चुके हैं। नेक्स्ट देखते हैं, काला सागर को पानी प्राप्त होता है कहाँ कहाँ से, कौन कौन सी नदियों से प्राप्त होता है ये देख लेते हैं। कहा गया है डेन्यूब, नीपर, दक्षिणी बग, डॉन और वोल्गा। तो किससे प्राप्त होता है काला सागर को? One two three and four से, वोल्गा से प्राप्त नहीं होता है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, काला सागर किसके माध्यम से अटलांटिक महासागर में खुलता है? तो कौन सा वो जल डमरू मध्य यानी स्ट्रेट है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ये तीनों ही, क्योंकि बॉस्पोरस स्ट्रेट, मेडिटेरेनियन सी और स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर, तीनों को ही जो ये ब्लैक सी है ये ओपन होती है इन्हीं के माध्यम से अटलांटिक ओशन में। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देन भूमध्य सागर में कौन सा द्वीप स्थित है? तो इसके लिए आप एक बार मैप को अगर देख लेंगे तो इजी हो जाएगा, अगर आपको नहीं पता है तो देख लीजिएगा ज़रूर से। सिसिली, सार्डेनिया, कॉर्सिको, स्ट्रोम्बोली, माल्टा और क्रीट। तो इसमें हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है वो ये सभी जो हैं ये सारे ही द्वीप हैं स्थित भूमध्य सागर में। तो इनकी एक बार लोकेशन देखने से आपको ये याद रहेंगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, छोटा नागपुर पठार। कहा गया है कि ये रांची, हजारीबाग और कोडरमा पठार के लिए एक सामूहिक नाम है और पठार प्री कैम्ब्रियन चट्टानों से बना है ये वाला। ये गंगा, सोन और इंद्रवती नदियों के बीच स्थित है। यहाँ पर हमारा कौन सा स्टेटमेंट सही होगा? पहला और दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, लेकिन तीसरा स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है, क्योंकि ये गंगा, सोन और महानदी के बीच में पड़ता है, ठीक है, ना कि इंद्रवती। इंद्रावती ये गलत है, तो करेक्ट ऑप्शन हमारा ए हो चुका है यहाँ पर। देन इसमें बात की गई है कि मौसिन राम पृथ्वी पर सबसे नम स्थान है और क्रेमपुरी नाम की दुनिया की सबसे लंबी जो बलुआ पत्थर की गुफा है वो मौसिन राम के इलाके में ही के पास ही मिली है और ये पश्चिमी खासी पहाड़ी क्षेत्र में पाया जाता है। तो इसमें हमारा करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा हो जाएगा? देखिए मौसिन राम कौन सी स्टेट में लोकेटेड है ये आपको पता होगा, मेघालय में है। इसमें हमारा जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है वो है ये, क्योंकि ये पश्चिमी ना होकर पूर्वी खासी जैन खासी पहाड़ियों में, पूर्वी खासी पहाड़ियों में मिलता है। ये दोनों बिल्कुल सही स्टेटमेंट्स हैं। क्रेमपुरी जो है ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये वर्ल्ड की दुनिया की सबसे लंबी बलुआ पत्थर की गुफा है जो इसी क्षेत्र में मिलती है। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हमारा बी, ठीक है। देन अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन में कहा गया है कि कौन सा कथन 90 पूर्व रिज के बारे में यानी द 90 ईस्ट रिज के बारे में सही है, ठीक है। तो ये प्रशांत महासागर में स्थित है और ये एंडरबी प्लेन एंटार्क्टिका के पास एक समुद्र के तेल में स्थित मैदान है। तो कौन सा स्टेटमेंट हमारा सही है? ये दोनों ही स्टेटमेंट्स हमारे सही हैं, राइट, ये दोनों ही स्टेटमेंट सही हो जाएंगे। देन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें कहा गया है टैगा क्लाइमेट से रिलेटेड पॉइंट्स। उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध में पाया जाता है। ग्रीष्मकाल जो होता है गर्म और संक्षिप्त होता है। प्रमुख वनस्पति सदाबहार शंकुधारी वन यानी कि एवरग्रीन कॉनिफेरस फॉरेस्ट होते हैं। तो कौन सा स्टेटमेंट सही है? दूसरा और तीसरा सही है। ये पहला स्टेटमेंट इनकरेक्ट है क्योंकि सिर्फ उत्तरी में पाया जाता है ना कि दक्षिणी गोलार्ध में, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सिर्फ उत्तरी गोलार्ध में पाया जाता है ना कि दक्षिणी में। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, किस संगठन ने 2000 में उष्णकटिबंधीय चक्रवात की नामकरण प्रणाली शुरू की थी? तो किसने शुरू की थी? विश्व मौसम विज्ञान संगठन, एशिया और प्रशांत के लिए संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक आयोग, इन दोनों ने ही शुरू की थी। ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट सी। देन अरब सागर में बढ़ते जो साइक्लोजेनेसिस और तीव्र चक्रवात के बनने के पीछे क्या कारण है? जो अरब चक्रवात में साइक्लोजेनेसिस बढ़ रहे हैं और तीव्र चक्रवात आ रहे हैं, उसका कारण क्या है? पहला कहा गया है भौगोलिक स्थिति, समुद्र की बंद प्रकृति, एरोसॉल की मानवजनित उत्सर्जन और भूमंडलीय ऊष्मीकरण। इसमें जो करेक्ट आंसर है वो चारों ही करेक्ट होंगे, ऑप्शन डी करेक्ट है, ठीक है। इसीलिए जो अरब सागर है, अरेबियन सी, उसमें ज़्यादा चक्रवात आ रहे हैं, वरना पहले ज़्यादा से ज़्यादा किसमें आते थे? बे ऑफ बंगाल में, और इसमें बहुत कम आते थे। आगे क्वेश्चन दिया गया है जेट स्ट्रीम के संदर्भ में, पश्चिम से पूर्व की ओर तेज प्रवाह होता है इसमें हवा का, और पृथ्वी की सतह से ये पाँच से सात मील ऊपर होता है। इसका जो कारण है, इसके कारण वातावरण में हवा और दबाव में परिवर्तन होता है। तो यहाँ पर ये तीनों ही स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। फिर बात की गई है मानसून की तारीखों के संदर्भ में, कहा गया है दक्षिण पश्चिम मानसून का जो मौसम है देश की वार्षिक वर्षा का लगभग सत्तर परसेंट ये लाता है और आधिकारिक तौर पर ये एक जून से शुरू होता है और तीस जुलाई को समाप्त हो जाता है, ऑफिशियली बात की गई है। फिर भारत इन तारीखों का पालन करता है जब से कब से कर रहा है? ये 1941 में आखिरी बार निर्धारित की गई थी, तब से इसको पालन कर रहा है। ये बात सही है, लेकिन जो ऑफिशियल है वो एक जून से लेकर 30 सितंबर है, ठीक है। कब तक है? 30 सितंबर, ना कि 30 जुलाई। वो यहाँ पर हमारा जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। देन में आईएमडी यानी कि इंडियन मीटियोरोलॉजिकल डिपार्टमेंट के बारे में बात की गई है। कहा गया है 1975 में स्थापित हुआ था, गुरुग्राम में मुख्यालय है और पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के अधीन आता है। कथन जो सही है वो है ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि इसकी स्थापना 1875 में की गई थी और इसका मुख्यालय न्यू दिल्ली में है, ना कि गुरुग्राम में, ठीक है। तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। देन देखते हैं एंथ्रोपोसीन इपोक। जो एंथ्रोपोसीन इपोक है उसके रिलेटेड पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है एंथ्रोपोसीन शब्द पॉल क्रुट्जन और यूजीन स्टोइमर द्वारा दिया गया था और ये वर्तमान भूवैज्ञानिक समय अंतराल को दर्शाता है। जो वर्तमान भूवैज्ञानिक समय अंतराल है उसको ये दर्शाता है, जिसमें मानव गतिविधि ने पृथ्वी पर कई स्थितियों में बदलाव कर दिया है, कई स्थितियों को बदल दिया है। एक पैनल ने 2021 तक नए युग के लिए एक औपचारिक प्रस्ताव प्रस्तुत करने की योजना बनाई है। तो ये तीनों ही बातें हमारी बिल्कुल सही हैं। जहाँ पर एंथ्रो आ जाता है वहाँ पर ह्यूमन से रिलेटेड हो जाता है, ठीक है। इसीलिए एंथ्रोपोलॉजी भी आपने सब्जेक्ट सुना होगा, एंथ्रोपोलॉजी भी ह्यूमन से ही रिलेटेड है। यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट जो हमारा हो जाएगा वो हो जाएगा option two and three B, ठीक है। देन अंटार्कटिका में भारत के स्थायी स्टेशनों के बारे में पॉइंट्स दिए गए हैं। भारती को 2012 में चालू किया गया था। 2000 में दक्षिण गंगोत्री स्टेशन को छोड़ दिया गया क्योंकि ये बर्फ के नीचे दब गया था। ये दोनों स्टेटमेंट सही हैं या इनमें से कोई भी नहीं? तो यहाँ हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, क्योंकि पहला स्टेटमेंट गलत है। 1990 में भारती को चालू किया गया था, ना कि 2012 में। देखिए ये क्वेश्चन इतना डिफिकल्ट नहीं है, इजी क्वेश्चन है, लेकिन जब क्वेश्चन स्टेटमेंट में आते हैं तो हमें डिफिकल्ट लगने लगते हैं। इसीलिए इस क्वेश्चन paper में ज़्यादा क्वेश्चन स्टेटमेंट में है ताकि आपको प्रैक्टिस हो जाए और UPPSC अब ज़्यादा क्वेश्चन स्टेटमेंट में ही पूछने लगा है कंफ्यूज करने के लिए। तो इस क्वेश्चन को देखते हैं, ज्वालामुखी विस्फोट और देश को मिलाना है हमको, तो कौन सा सुमेलित है, कई क्या इसका करेक्ट आंसर होगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, यानी कि मयोत द्वीप जो है वो फ्रांस में और माउंट सोपुतान ये इंडोनेशिया और माउंट एटना हो जाएगा इटली, ठीक। देखिए इस क्वेश्चन में बात की गई है सारगासो सागर की, इसके रिलेटेड पॉइंट्स दिए गए। कहा है कि जो इसकी उत्तरी सीमा है वो उत्तरी अटलांटिक धारा द्वारा बनती है, दक्षिणी सीमा जो है वो भूमध्य धारा, अटलांटिक भूमध्य धारा द्वारा बनती है। और तीसरे स्टेटमेंट में कहा गया है गल्फ स्ट्रीम इसकी पश्चिमी सीमा बनाता है और कनारी धारा जो है वो पूर्व की सीमा बनाती है। देखिए ऐसे ये स्टेटमेंट्स आपको थोड़े डिफिकल्ट लग सकते हैं, लेकिन आप थोड़ा विजुअलाइज करने की कोशिश कीजिए और अगर आपको पता है तो आप देखिए सारगासो सागर कहाँ पर लोकेटेड है, ठीक है। तो अगर आप उसको थोड़ा लोकेशन विजुअलाइज करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि इसमें कौन सी स्टेटमेंट हमारी सही है, वरना ऐसे स्टेटमेंट से आंसर करना थोड़ा टफ होता है। ये चारों ही बातें बिल्कुल सही हैं, इसलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, ये क्वेश्चन डिफिकल्ट नहीं है, लेकिन इसको पूछा ऐसा गया है कि ये डिफिकल्ट साउंड कर रहा है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जायकवाड़ी बांध के संदर्भ में पॉइंट्स दिए गए हैं, आंध्र प्रदेश में है और ये कृष्णा नदी पर स्थित है। ये दोनों ही स्टेटमेंट्स हमारे यहाँ पर इनकरेक्ट हैं क्योंकि ये महाराष्ट्र में है। जायकवाड़ी बांध कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है और ये रिवर कौन सी है? गोदावरी, राइट, ऑप्शन डी है यहाँ पर। अगले क्वेश्चन में कौन सी सहायक नदियाँ सही सुमेलित हैं? तो ऊंच जो है वो रावी की बताई गई है, बूढ़ी दिहंग ब्रह्मपुत्र की, ये बूढ़ी है, इसको बूढ़ी लिख गया है तो ये बूढ़ी बोलिएगा, और पलेरू जो है वो कृष्णा की बताई गई है। तो यहाँ पर हमारा क्या करेक्ट होगा? यहाँ पर हमारे ये तीनों ही बिल्कुल करेक्टली मैच्ड हैं, ऑप्शन हो जाएगा correct, option number D, right. Then next देख लेते हैं, इसमें बात की गई है जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल यानी inter governmental panel on climate change IPCC। ये संयुक्त राष्ट्र का निकाय है, भारत सदस्य नहीं है और ये अब तक पाँच आकलन रिपोर्ट प्रकाशित कर चुका है। इसे 2007 में नोबेल शांति पुरस्कार मिला है। तो इसमें कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है? इसमें केवल सेकंड स्टेटमेंट सही नहीं है क्योंकि इसका भारत सदस्य है। वन थ्री एंड फोर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देन इसमें आईयूसीएन के संदर्भ में पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है कि प्रकृति संरक्षण और प्राकृतिक संसाधनों के सतत उपयोग के क्षेत्र में काम करने वाली अंतर्राष्ट्रीय संस्था है। किसमें काम करने वाली? In the field of nature conservation और sustainable use of natural resources. 1956 में स्थापित हुई थी और ये प्रकृति संरक्षण के सम, के समर्थन में जनता को लामबंद करने का लक्ष्य नहीं रखता है। और मुख्यालय कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड के ग्लैंड में। तो इसमें कहा गया है कि हमें करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है, कौन सी करेक्ट हो जाएगी यहाँ पर? यहाँ पर one three and four correct हो जाएगा, दूसरा इनकरेक्ट है क्योंकि इसकी स्थापना 1948 में हुई थी, राइट। और ये क्या करता है, ये does not itself aim to mobilise the public in support of nature conservation. ये सरकारों को करता है और सरकारों के माध्यम से ये पब्लिक तक बात पहुंचती है, ठीक है। ये गवर्नमेंट का काम होता है, ये डायरेक्टली गवर्नमेंट को नहीं, लोगों को नहीं बताता है, ये गवर्नमेंट को बताता है, ठीक है। आईयूसीएन के माध्यम से गवर्नमेंट को कहा जाता है और गवर्नमेंट्स अपने यहाँ कोशिश करती हैं कि वो मोबिलाइज करें पब्लिक को, पब्लिक सपोर्ट के लिए in the field of nature conservation. Then आगे देखते हैं, राज्य आपदा अनुक्रिया अनुकोष यानी कि स्टेट डिजास्टर रिस्पॉन्स फंड। कहा गया है कि ये आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत गठित हुआ था और तेरहवें वित्त आयोग की सिफारिश के आधार पर गठित हुआ था। तो ये कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट होगा? यहाँ पर दोनों ही बातें बिल्कुल सही हैं, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। फिर हम देखते हैं अगला question, geo fencing is a location based service और इसमें कौन सा सॉफ्टवेयर का उपयोग होता है? जीपीएस, आरएफआईडी, वाईफाई और सेलुलर डेटा, इन चारों का ही उपयोग इसमें किया जाता है, इसलिए करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा।
फिर हम देखते हैं वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट क्या कौन से स्केड्यूल में एंडेंजर्ड स्पीशीज़ को कवर करता है? तो एंडेंजर्ड स्पीशीज़ आ जाते हैं अनुसूची एक में। इस क्वेश्चन में ब्लड प्लाज्मा से रिलेटेड पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है ये पीला तरल घटक होता है ब्लड में और लगभग 92 परसेंट जल होता है और ये रक्तचाप और मात्रा को बनाए रखने में मदद करता है। देखिए मेंटेनिंग ब्लड प्रेशर और वॉल्यूम, मात्रा किसकी? ब्लड की, ठीक है। तो क्या इसमें करेक्ट होगा? इसमें करेक्ट हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी तीनों ही स्टेटमेंट्स सही हैं, ठीक है। देन अगला क्वेश्चन है प्लाज्मा थेरेपी से रिलेटेड, ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा है। आपको पता है इससे संबंधित मुद्दे क्या हैं, ये बताना है। तो इसमें कहा गया है उत्पादित एंटीबॉडीज़ की जो संख्या होगी, एक मुद्दा ये है। फिर कहा गया है अन्य संचरित संक्रमण का खतरा और कोई मानकीकृत प्रोटोकॉल नहीं है। जो इसमें नंबर ऑफ एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस होंगी, एक तो ये खतरा है कि अगर हम प्लाज्मा ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो कितनी एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस होंगी ये नहीं पता है। और इसमें अगर किसी व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में ट्रांसफ़र हो रहा है तो उससे कोई अन्य खतरा, कोई और अन्य इन्फेक्शन भी ट्रांसफ़र हो सकता है और इसके लिए कोई स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल नहीं है जिसका पालन हो सके। ये तीनों ही इंपॉर्टेंट मुद्दे हैं प्लाज्मा थेरेपी से रिलेटेड, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसीलिए लोग इसका विरोध भी कर रहे हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें कहा गया है कौन सी नदी भीमगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य से उत्पन्न होती है? तो कौन सी नदी होती है इसमें उत्पन्न? महादाई, ठीक है। महादाई जो नदी है वो भीमगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य से उत्पादित हो, उत्पन्न होती है, सॉरी। और ये वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर लोकेटेड है? गोवा में, ठीक है। देन इस क्वेश्चन में बात की गई है डाई एथिलीन ग्लाइकोल की। डाई एथिलीन ग्लाइकोल के संबंध में कहा गया है ये एंटी फ्रीजिंग एजेंट है और ये अक्यूट रीनल फेलियर यानी कि गुर्दे की खराबी इसके द्वारा हो सकती है। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट्स यहाँ पर हमारी करेक्ट हो जाएंगी, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, ठीक है। ये भी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था इसीलिए इसको कवर किया गया है। Then Kepler mission, Kepler mission के संदर्भ में कहा गया है नासा द्वारा 2011 में प्रारंभ किया गया था। 2600 से अधिक बहिर्ग्रहों यानी एक्सोप्लैनेट्स को ये खोज चुका है और 2018 में ये सेवानिवृत्त हो गया। तो इसमें कौन सा स्टेटमेंट हमारा सही है? वन एंड टू सही है। दूसरा स्टेट जो पहला स्टेटमेंट है वो गलत है क्योंकि इसको 2009 में प्रारंभ किया गया था, ना कि 2011 में, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। यूरेशियन ऑटर, इसके संदर्भ में कहा गया है यूरोप और एशिया में पाया जाता है ये, और भारत में हिमालय की तिलहटी, जो तलहटी है मतलब, और दक्षिणी पश्चिमी घाट और मध्य भारतीय भूदृश्य में पाया जाता है, लैंडस्केप में पाया जाता है। तो कौन सा बात इसमें सही हो जाएगा, कौन सा स्टेटमेंट? जो सही स्टेटमेंट है वो दोनों ही हो जाएंगी। इसमें कहा गया है कि कौन सा ऐसा टाइगर रिजर्व है जो केरला में स्थित नहीं है? परम्बिकुलम टाइगर रिजर्व, पेरियार और नागरहोल। तो कौन सा केरला में नहीं है? वो है नागरहोल। ये कहाँ पर है? कर्नाटका में, ठीक है। और बाकी ये दोनों कहाँ पर है? केरला में। देन नेक्स्ट है नॉर्डिक आर्थिक model.
इसमें से हमें बताना है इसकी क्या विशेषता है। तो बड़े सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम, सार्वजनिक कल्याण स्कीम, उच्च स्तर का कराधान। तो इसमें इसकी विशेषता क्या है? ये सारी ही नॉर्डिक आर्थिक model की विशेषता है। इसका बेसिकली जो नॉर्डिक कंट्रीज़ हैं, ठीक है, उनकी ये, उनका जो इकोनॉमिक model है उसमें ये सारे फैक्टर्स पाए जाते हैं, तो ये उन्हीं की विशेषता हो गई। वहाँ पर इकोनॉमिक model को नॉर्डिक इकोनॉमिक model कहा जाता है, ठीक है। तो कौन सी नॉर्डिक कंट्रीज़ है अगर आपको पता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। देन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। मलाई महादेश्वर वन्य जीव अभ्यारण्य कहा गया है कर्नाटक के चामराजानगर जिले में स्थित है और ये पूर्वी और पश्चिमी घाट के संगम पर स्थित है। 2013 में एक अभ्यारण्य के रूप में ये अधिसूचित किया गया था। यहाँ पर कौन सा स्टेटमेंट हमारा करेक्ट होगा? ये सारे स्टेटमेंट्स बिल्कुल करेक्ट करेक्ट हैं, इसलिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इनमें से कौन सी रिपोर्ट विश्व बैंक द्वारा जारी नहीं की जाती है? देखिए रिपोर्ट्स भी काफ़ी ज़्यादा पूछी जाती हैं एग्जाम में, तो यहाँ पर थोड़ा डिफरेंट कर दिया है क्वेश्चन कि कौन सी रिपोर्ट विश्व बैंक यानी वर्ल्ड बैंक जारी नहीं करता है। तो कौन सी रिपोर्ट है? वो है विश्व आर्थिक आउटलुक, ठीक है। इसको आईएमएफ जारी करता है, ना कि विश्व बैंक। बाकी विश्व विकास रिपोर्ट और ease of doing business World Bank के द्वारा जारी की जाती है। देन आरएनए वायरस के संबंध में पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा है, कहा गया है कि आरएनए वायरस ज़्यादातर एक रेशीय होता है और ये एक बड़ा जीने जीनोम होता है। चेचक हर्पीज आरएनए वायरस के रोग हैं और आरएनए वायरस जो है वो कम उत्परिवर्तन दर यानी उसमें म्यूटेशन रेट जो होता है वो कम होता है, इसी के कारण वो स्थिर होते हैं। तो इसमें हमारा जो करेक्ट है वो है ऑप्शन नंबर ए, ज़्यादातर ये एक रेशीय होते हैं। बाकी ये जो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं ये डीएनए से रिलेटेड है, डीएनए वायरस से, ना कि आरएनए वायरस से, राइट। फिर कहा गया है फ्लाई ऐश का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? कृषि निर्माण कार्य अवशोषक का विनिर्माण यानी मैन्युफैक्चरिंग ऑफ एब्जॉर्बेंट्स। तो यहाँ पर ये तीनों ही जगह किया जाता है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। इस क्वेश्चन में देखिए सबसे पहले हम दिया गया है रॉटरडैम कन्वेंशन, वो हैजार्डस केमिकल से, और स्टॉकहोम कन्वेंशन ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट से। कौन सा सही मैच्ड है? वो हो जाएंगे दोनों ही करेक्टली मैच्ड है, option C correct, right. Then अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें हमें मैच करना है मेटल को उसके रोग से। तो सीसा का मानसिक मंदता हो जाएगा यानी मेंटल रिटार्डेशन, निकल हो जाएगा निमोनिया और जिंक हो जाएगा बुखार से, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। डबलिन प्रिंसिपल्स यानी डबलिन सिद्धांतों को 1992 में आयरलैंड में जल और पर्यावरण पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में अपनाया गया था, बिल्कुल सही बात है। और मेघालय ने जल नीति के मसौदे को मंजूरी दी है और ऐसा करने वाला ये पहला राज्य है। दोनों ही स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही हैं, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। आगे देख लेते हैं। अगले क्वेश्चन में बात की गई है कि राज्यों को बांस के लिए उपलब्ध क्षेत्र के अनुसार घटते क्रम में हमें व्यवस्थित करना है। तो इसका जो करेक्ट सीक्वेंस हो जाएगा वो हो जाएगा one two three and four, यानी कि सबसे पहले हो जाएगा हमारा मध्य प्रदेश, then Maharashtra, Arunachal Pradesh and Odisha, ठीक है।
लास्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम इस test के। इसमें कहा गया है ट्यूबरकुलोसिस यानी तपेदिक के संदर्भ में ये एक संचारी रोग है, जीवाणु के कारण होता है और भारत का तपेदिक बोझ दुनिया में सबसे ज़्यादा है। तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? यहाँ पर ये तीनों ही स्टेटमेंट्स हमारी करेक्ट हैं, राइट। और 2025 तक भारत सरकार ने ये एम किया है कि वो टीबी से यानी तपेदिक से देश को मुक्त कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा ये वीडियो कंप्लीट हुआ, हमारे सारे क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। आई होप आपको अच्छा लगा होगा, एंड अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसको लाइक एंड शेयर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है। Thank you so much, see you in the next lesson.